हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग Evolution का लेक्चर नंबर फाइव। लेक्चर नंबर फोर में जो छोटे-छोटे डाउट्स थे आपके उनको दूर करते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें बताते हैं आपको। अब यहाँ से बेटा आपको लैमार्किज्म, डार्विनिज्म और हमने जो डी व्रीस बोला था उसके most of the concept clear होने चाहिए। जैसे अगर बहुत सारे बच्चों को मैं, मैंने क्या बताया उनको शायद डाउट रह गया। डार्विनिज्म जो है वो कंटिन्यूस वेरिएशन की बात करता है। जो लेमार्क है उन्होंने जो बात करी थी वो एक्वायर्ड ट्रेट के थ्रू Evolution की बात करी थी। और जो हमारे पास डी व्रीस है जिन्होंने म्यूटेशन थ्योरी दी थी, उन्होंने बात की थी कि नई स्पीशीज बनने के लिए अचानक से एक वेरिएंट बनता है जो बाकियों से बहुत ज़्यादा अलग है। तो इस चीज़ को मैंने कई एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको जनरल एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाया था। तो दिमाग में बिठा के रखें कि अचानक से अगर एक, एक पूरी पॉपुलेशन में सडनली एक वेरिएंट बन जाए तो वो एक्चुअल में सपोर्ट है किसका, डी व्रीस की थ्योरी का। लेकिन वेरिएशंस ऑलरेडी हैं और उसमें से कोई सिलेक्ट होगा तो फिर वो नेचुरल सिलेक्शन का, तो मतलब वेरिएशन कैसी है, थोड़ी थोड़ी वेरिएशंस हैं, वो नेचुरल सिलेक्शन का सपोर्ट है, ठीक है। उसके बाद हमने डिस्कस किया था मैकेनिज्म ऑफ Evolution को। मैकेनिज्म ऑफ Evolution एक टॉपिक है जहाँ से अच्छे क्वेश्चंस आ सकते हैं, मतलब आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखने हैं क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त। तो हमने ये बोला था जब मैकेनिज्म ऑफ Evolution की हमने बात करी थी तो हमने कहा था कि जो कोई स्पीशीज है अगर वो किसी एरिया में रहती है तो वो एक जीन पूल बनाती है। तो मैं थोड़ा सा समय लूँगा उन चीजों को रिवाइज करने का और प्रॉपरली सारा कुछ दोबारा बता रहा हूँ और एक समरी और एक मतलब, अ, कहते हैं डिटेल समरी की फॉर्म में मूव करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे एविडेंसेस ऑफ Evolution की, जहाँ से भी क्वेश्चन आते रहे हैं आपको, और इस साल NEET का क्वेश्चन भी एविडेंसेस ऑफ Evolution से। तो जब भी एविडेंस से क्वेश्चन आता है वो इजी क्वेश्चन होगा, आप इजीली कर पाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं बेटा इस टॉपिक को और हम मैकेनिज्म ऑफ Evolution टॉपिक पे जाते हैं फिर से, और हम बात करने वाले हैं इन छोटे-छोटे टॉपिक्स की जो आपको क्लियर होने चाहिए। मतलब हम बात करेंगे जीन पूल की, मतलब मैं आपको अगर क्लियरली बताऊँ, हम छोटे-छोटे ये जो टॉपिक्स हैं ये आपको क्लियर होने चाहिए। हम बात करने वाले हैं जीन पूल क्या होता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे इंटीग्रिटी ऑफ जीन पूल, इन सारी चीजों की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं एक बार जरा, सीधे ही जीन पूल पे आ जाते हैं हम लोग। जीन पूल के लिए मैंने एक डायग्राम लिया है आपके लिए, ठीक है। इसको समझना है हमने डायग्राम को, ध्यान से सुनना। जब मैं जीन पूल डिफाइन करता हूँ तो मैं क्या बोलता हूँ, सुनो ध्यान से। जो मैंने ये सर्कल बनाया है, now this circle is one geography, this circle is one geography. जब हम जीन पूल को डिफाइन करते हैं तो हम ये कहते हैं sum total of all allele present of all locus, मतलब सारे लोकस भी लेने हैं, of all organism in a Geographical area of one species. किसी वन स्पीशीज की जितनी भी एलील हैं अलग-अलग टाइप की, वो हमारे पास क्या बनाती हैं, जीन पूल बनाती हैं। जैसे मान लो ये काऊ की पॉपुलेशन है, अब इस काऊ की पॉपुलेशन में ये, ये बफेलो भी उसी ज्योग्राफी में है। तो सबसे पहले ये समझो, टू डिफरेंट स्पीशीज, मैं सारे पॉइंट्स लिखता भी चलूंगा, two different species are two different gene pool. मतलब ये काऊ की स्पीशीज है, ये बफेलो की स्पीशीज है, they are two different gene pool, even they are present in same geography. Why they are different gene pool? Because they can not interbreed. ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट जो यहां से मुझे समझ आया वो ये समझ आया, मुझे ये समझ आया, ध्यान से सुनेंगे, मैं मुझे, मुझे ये समझ में आया कि जीन पूल की जो हम बात कर रहे हैं, जीन पूल होता क्या है? सबसे पहले सेम स्पीशीज का होगा, दूसरा कॉमन ज्योग्राफी होगी। क्या होनी चाहिए हमारे पास? कॉमन ज्योग्राफी होनी चाहिए। क्लियर, कॉमन ज्योग्राफी होनी चाहिए, सेम स्पीशीज के मेंबर और कॉमन ज्योग्राफी। अगर हम ये कहते हैं कि different species, different species in same geography, in same geography, उसी ज्योग्राफी में अगर रह रही हैं तो क्या उनका सेम जीन पूल है? मैं आपसे यही पूछना चाह रहा हूं कि different species in same geography, क्या उनका सेम जीन पूल है? सोचो जरा, सेम जीन पूल है? मैं कहूंगा नहीं, उनका जीन पूल सेम नहीं है, because we have different species. तो सबसे पहला पॉइंट आपने क्या सीखा? सबसे पहला पॉइंट आपने क्या सीखा? आपने ये सीखा कि ये मेरे पास जो काऊ की पॉपुलेशन है, ये मेरे पास जो काऊ की पॉपुलेशन है, मैं दिखा देता हूं आपको। मान लो इसमें मेरे पास, ध्यान देंगे, ये जो काऊ की पॉपुलेशन है मेरे पास, इसमें मान लो मैं एलील्स लिख देता हूं, ध्यान से सुनो, इसमें मैं एलील्स लिख देता हूं, कैपिटल ए स्मॉल ए, ठीक है, क्लियर। तो ये वो है जो सब में कॉमन है, मान लो इसमें भी कैपिटल ए स्मॉल ए है, तो कुछ ऐसी जीन्स होती हैं जो सारे ऑर्गेनिज्म में होती ही है, ठीक है, क्लियर। ये वो है जो सब में कॉमन है, ठीक है, और ये इसमें भी मेरे पास मान लो कैपिटल ए स्मॉल ए है, ठीक है, क्लियर, ये कॉमन वाली हो गई। फिर मान लो इसमें कैपिटल बी स्मॉल बी है, इसमें कैपिटल बी कैपिटल बी है, इसमें हो सकता है सिर्फ स्मॉल बी स्मॉल बी हो, इसमें हमारे पास स्मॉल बी स्मॉल बी हो, हो सकता है इसमें कोई कैपिटल डी हो, इसमें उसके साथ कैपिटल डी या स्मॉल डी हो सकता है, स्मॉल डी। तो आप अगर ध्यान से देखो जीन पूल क्या बनेगा, अगर मैं ऐसे लिखूं तो जीन पूल का मतलब अलग-अलग टाइप की gene, A small A, capital B small B, capital D small D, तो अलग-अलग टाइप की सारी जीन ले लो, वो एक जीन पूल बन जाता है। वो क्या बन जाता है? जीन पूल बन जाता है। Now this is gene pool. अब इसमें मेरे पास एक जीन है Capital R small R, capital Q small Q. अब ये अलग जीन पूल है। Now this is different species, ये अलग जीन पूल है। तो जीन पूल का मीनिंग समझो पहले। Sum total of all different type of allele is known as gene pool, उसको हमने जीन पूल कह दिया। अब देखो जरा, हम ये स्पीशीज ले लेते हैं, हम क्या करते हैं बेटा, ये स्पीशीज ले लेते हैं हम यहां पर। तो ये जो स्पीशीज है, मान लो इस स्पीशीज में ये वाली जीन है, ये वाली जीन है, कैपिटल ए स्मॉल ए है, लेकिन इसमें कैपिटल, मान लो कैपिटल वाई और स्मॉल वाई है, इसमें कैपिटल ए स्मॉल ए है और कैपिटल वाई कैपिटल वाई है, तो इसमें भी मान लो कैपिटल ए स्मॉल ए है और इसमें स्मॉल वाई स्मॉल वाई है। तो मैं सिर्फ आपको ये कहना चाह रहा हूं कि क्योंकि ये ज्योग्राफी और ये ज्योग्राफी अलग-अलग है, नाउ हम ये कहेंगे कि ये दोनों अलग-अलग जीन पूल है। अलग-अलग जीन पूल क्यों है? Because ये ज्योग्राफी और ये ज्योग्राफी अलग है। तो यहां जो जीन पूल बनेगा वो capital A small A capital Y small Y, ये चार एलील जीन पूल बना रही है, चाहे वो उनमें सेम है अलग है, वो एक अलग चीज है। अब मैं ये कह रहा हूं this is cow की one population is one gene, this is another gene, ये दूसरी जीन है, मतलब दूसरा जीन पूल है। तो मेरे पास ध्यान से सुनेंगे, इन दोनों को मैं क्या नाम दे सकता हूं, आइसोलेटेड पॉपुलेशन। तो मैंने यहां पर क्या बोला, मैंने बोला कि सेम स्पीशीज, सेम स्पीशीज के दो मेंबर हैं, सेम, ध्यान सुने, same species in two different geography, same species in two different geography have different gene pool, have different gene pool. उनमें हमारे पास क्या है, अलग जीन पूल है। आप एक चीज समझो ध्यान से, same species in two different geography, same species in two different geography have different gene pool, different gene pool है हमारे पास। तो जो सेम स्पीशीज है, जो सेम स्पीशीज है दो डिफरेंट ज्योग्राफी में हमारे पास उनका क्या है, डिफरेंट जीन पूल है, उनका अलग-अलग जीन पूल है। ये बात आपको समझ आनी चाहिए। मतलब मैं कहना चाह रहा हूं, ये देखो, मैं ये कहना चाह रहा हूं, this cow population and this cow population have different gene pool. Why different gene pool? Because इनके बीच में कोई इंटरब्रीडिंग नहीं होगी। देखो जीन पूल अलग होने कैसे पॉसिबल, जीन पूल डिफरेंट क्यों है? पहला रीजन डिफरेंट ज्योग्राफी है। अगर डिफरेंट ज्योग्राफी है तो उस वजह से क्या हुआ, उस वजह से क्या हुआ, रिप्रोडक्शन अलाउ नहीं है, reproduction is not occurring, reproduction नहीं हो रही है।
समझ रहे हो? और अगर रिप्रोडक्शन नहीं हो रही तो ये जीन पूल और ये जीन पूल अलग है। तो आपको ये समझ आना चाहिए बेटा, आपको ये समझ आना चाहिए कि जीन पूल का मतलब क्या होता है। एक ही स्पीशीज के दो, सॉरी, एक ही स्पीशीज के बहुत सारे मेंबर अगर किसी एरिया में रह रहे हैं, आपस में रिप्रोडक्शन कर रहे हैं, जिसे हम इंटरब्रीडिंग कहते हैं, तो वो अपना एक जीन पूल बनाते हैं। अगर मैं कहता हूं कोई दूसरी ज्योग्राफी है, यहां दूसरी ज्योग्राफी का मतलब they are geographically isolated as well as reproductively isolated. अभी for time being reproductively isolated है, कर सकते हैं रिप्रोडक्शन, मना नहीं कर रहे, लेकिन अगर ये अलग हैं, रिप्रोडक्शन नहीं हो रही है, now they are different gene pool. अब मैं यही आपको समझाने की कोशिश कर रहा था, दो अलग जीन पूल अगर अलग इवॉल्व हो गए तो हो सकता है ये अलग स्पीशीज भी बन जाए, पर अलग स्पीशीज बनने के लिए क्या कंडीशन होगी? ये वाला जीन पूल अभी इसके साथ रिप्रोड्यूस क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि ये आसपास नहीं है, आसपास होते तो इनमें रिप्रोडक्शन पॉसिबल थी। इसका मतलब ये हुआ ये नई स्पीशीज कब बनेगी? अगर ये पास आ जाए उसके बाद भी इनके बीच में रिप्रोडक्शन पॉसिबल ना हो, मतलब प्रॉपर रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन हो जाए, तब नई स्पीशीज बनती है। ये सोचने वाली बात थी। तो आपको ये समझ आना चाहिए कि जीन पूल में अगर मुझे आपसे कोई कहे कि नई स्पीशीज बनाने के लिए क्या करना है, पहले उन्हें दूर कर दो, that is known as geographical isolation, और फिर उनके बीच में रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन ले आओ, तो फिर वो साथ में होंगे तो भी रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे। Best example this, now this buffalo is reproductively isolated from this cow, so it form different gene pool. अगर आपसे कोई कहे जीन पूल के अलग होने के लिए क्या कंपल्सरी कंडीशन है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन, मतलब वो किसी और के साथ रिप्रोड्यूस ना कर पाए दूसरे जीन पूल से, तो इसका मतलब वो एक अलग जीन पूल है। हाँ, अगर वो ज्योग्राफिकली आइसोलेटेड है बट वो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, स्टिल हम बोल सकते हैं कि हाँ वो अलग जीन पूल है बट वो स्पीशीज सेम है। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं same species, same species can have two different gene pool, condition apply, they should have different geography. Same species, ध्यान से सुनेंगे, सेम स्पीशीज, सेम स्पीशीज के मेंबर एक नई स्पीशीज में इवॉल्व होने का मतलब now they are become reproductively isolated. ऐसा कैसे हो सकता है? बहुत सारे तरीके बताएंगे, पर जीन पूल का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर कर लो क्या होता है। ठीक है, आगे की कहानी, आगे की कहानी ये है बेटा, आगे की कहानी ये है कि हम ये समझ रहे हैं कि ये चीज समझो ध्यान से बेटा, अगर मेरे पास, ध्यान से सुनो, अगर मेरे पास इसका यहां पर रिप्रोडक्शन पॉसिबल है, ठीक है, यहां ये रिप्रोडक्शन, तो इसे जीन फ्लो कहते हैं। जीन फ्लो का क्या मीनिंग होता है, ध्यान से सुनेंगे, जीन फ्लो का क्या मीनिंग होता है, in two isolated, isolated population, देखो मैं क्या स्टेटमेंट लिख रहा हूं, ऑफ सेम स्पीशीज, इसका मतलब अभी मैं कह सकता हूं सेम स्पीशीज है, रिप्रोडक्शन पॉसिबल है, ठीक है, clear. Gene flow, gene flow is possible, है ना, हो सकता है कि जीन फ्लो हो जाए। और अगर जीन फ्लो होगा, अगर जीन फ्लो चलता रहेगा तो इनमें जो नई चीज बनी वो इसमें भी आ जाएगी, इसमें नई चीज बनी वो इसमें भी आ जाएगी। नई चीज बनने का मतलब नई अलील। तो आप एक चीज समझो ध्यान से कि two geographically isolated population of same species अगर आपस में रिप्रोड्यूस कर रही है, वो कैसे कर सकती हैं? जीन फ्लो के थ्रू। मतलब यहां से ये इधर रिप्रोड्यूस कर दे, ये इधर रिप्रोड्यूस कर दे, तो जियोग्राफिकली तो आइसोलेटेड, पर ये होगा कैसे? मान लो एक इंडिया में काऊ है, एक अफ्रीका में, उड़ के जाएगी? नहीं, हमें वो ब्रीड वहां ले जानी पड़ेगी। तो ह्यूमन ने क्या किया, क्योंकि आप एक चीज समझो ध्यान से कि काऊ पानी में नहीं तैरती है, ये आपको ही पता होना चाहिए ना। तो हम ये कह रहे हैं यहां पर कि हम जो एनिमल्स जियोग्राफिकली आइसोलेटेड थे, भले ही वो सेम स्पीशीज के थे, वो ब्रीड अलग थी, तो ह्यूमन ने क्या किया, आर्टिफिशियली उसको मूव करा के जीन फ्लो कराया है। ये चीज समझो ध्यान से, इसे हम जीन फ्लो कहते हैं। तो जीन फ्लो क्या कर सकता है, जीन फ्लो, जीन फ्लो क्या करेगा, कैन इंट्रोड्यूस। अब मान लो यहां पर जो जीन थी capital A small A capital B small B gene थी, capital A small A capital B capital B थी, यहां पर लिख रहे हैं small A small A small A small B small B थी। हम ये कह रहे हैं कि यहां से कोई जीन मान लो वाई वाली यहां पे आ गई, तो इसका मतलब ये होता है कि जीन फ्लो से एक आइसोलेटेड पॉपुलेशन की जीन दूसरे, दूसरे में आ सकती है। तो जीन फ्लो कैन क्या कर सकता है, सोच लो, gene flow can, can change, change, change gene pool, है ना, जीन पूल को बदल सकता है। जीन पूल को बदल कैसे सकता है, नई जीन ला सकता है, समझ रहे हो, नई जीन ला सकता है इस आइसोलेटेड पॉपुलेशन से इसमें। पर ये पूरी तरीके से आइसोलेटेड है, ये यहां होकर भी रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा, इसका मतलब, इसका मतलब इनके बीच में जीन फ्लो नहीं हो रहा। इसीलिए हम कहते हैं बेटा species is a group of organism which can interbreed, मतलब उनके बीच में जीन फ्लो, मतलब एक तरीके से वो आपस में रिप्रोड्यूस करेंगे तो वो एल, वहां पे वो जीन्स आपस में एक्सचेंज होती रहेंगी, ठीक है, and produce fertile young one. तो आपको समझ आ जाना चाहिए कि जीन पूल क्या होता है, जीन फ्लो कैसे हो सकता है। दो isolated population of same species can interact by gene flow, और वो कैसे, वो वहां आकर रिप्रोड्यूस कर दे। अगर काऊ सिर्फ यहां घूमने आ गई, उसने रिप्रोड्यूस नहीं किया और ये मर गए, देखो मान लो this cow, ये एक अलग ज्योग्राफी, ये काऊ को यहां ले आए, इसने यहां घास वास खाई, मर गई, तो इसने कोई रिप्रोडक्शन तो किया नहीं, उसके मरने के साथ वो एलील खत्म हो गई, तो इसका मतलब कुछ नई एलील आई नहीं। एक स्पीशीज नए एरिया में जाए और वहाँ जाकर रिप्रोड्यूस करे, ये बहुत जरूरी है जीन पूल के लिए। ये सोचने वाली बात है। अगर वो रिप्रोड्यूस नहीं करेगी तो जीन फ्लो होगा नहीं, अगर वो रिप्रोड्यूस नहीं करेगी तो जीन फ्लो नहीं होगा। ये चीज समझ लो ध्यान से। तो जीन फ्लो होने के लिए उसको उस एरिया में जाके रिप्रोड्यूस करना जरूरी है। अगर ये कहानी समझ आ रही है तो आपको बातें समझ आने लग जाएँगी। अब आगे आगे चलते हैं बेटा, आगे चलते हैं। मैं थोड़ा सा और बेसिक्स आपके ठीक कर रहा हूँ इसमें ना। What is integrity of gene pool? Integrity of gene pool का क्या मतलब है, सुन लो ध्यान से। देखो now this is one gene pool, this is gene pool one and this is gene pool two. Integrity का मतलब है, इंटीग्रिटी का मतलब ये जीन पूल अपने आप को बनाए रखे। इंटीग्रिटी का मतलब मान लो इसमें जो भी जीन है, इसके अंदर जो भी हमारे पास जीन्स हैं वो सब अपने आप को, जैसे मान लो मैंने ये कह दिया भाई ये वाली जीन्स हैं यहाँ पे, यहाँ पे टोटल अलग-अलग एलील्स कौन सी हैं, ये हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा, टोटल मेरे पास ये एलील है, ठीक है, क्लियर, ये एलील है। अगर मैं इंटीग्रिटी की बात कह रहा हूँ तो इसका मतलब इन एलील्स में कोई चेंज नहीं आना चाहिए। कैसे इंटीग्रिटी होगी? पहला कि ये आपस में रैंडम मीटिंग होती रहे, इनकी आपस में क्या होती रहे, रैंडम मीटिंग होती रहे। तो इसका मतलब अगर मुझे जीन पूल को बनाए रखना है, इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, जीन पूल वन और जीन पूल टू आपस में आइसोलेटेड रहे, उनका आपस में कोई एक्सचेंज ना हो। दूसरा हम ये बोलेंगे कि इंटीग्रिटी का, देखो इंटीग्रिटी का मीनिंग ये होता है कि जीन पूल अपने अंदर कोई बदलाव नहीं चाहता, जीन पूल ना नंबर ऑफ एलील बढ़ाना चाहता है ना उसको बदलना चाहता है। तो इंटीग्रिटी का यहाँ पर मीनिंग है no change in allele, no change in allele number और टाइप। मैं ना नंबर बदलना चाह रहा हूँ ना टाइप बदलना चाह रहा हूँ। वो कैसे पॉसिबल है? तो वो ऐसे पॉसिबल है, how integrity can be maintain, how integrity can be maintain, कैसे मेंटेन करोगे सोचो। ऐसे मेंटेन करेंगे, ए हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, रैंडम मीटिंग करते रहो, random mating within gene pool, within gene pool मतलब विद इन जीन पूल ए या वन, आप रैंडम मेटिंग उसमें करवाते रहो, मतलब उनमें अपना एक्सचेंज चलता रहे। दूसरा नो एक्सचेंज, नो एक्सचेंज का मतलब no gene flow, no gene flow अगर हो कोई जीन फ्लो ना हो, ठीक है, क्लियर, तो हम ये कहेंगे नो जीन फ्लो, या क्या करे, मेंटेन आइसोलेशन, एक तरीके से खुद को आइसोलेट रहे, मेंटेन आइसोलेशन। तो आप एक चीज समझो, ये जीन पूल उस जीन पूल से अलग रहे, कोई रिप्रोडक्शन ना हो और इनके बीच में रिप्रोडक्शन चलता रहे, ऐसी इंटीग्रिटी मेंटेन रहेगी। इसी इंटीग्रिटी की बात को आगे ले गए थे Hardy Weinberg equilibrium. Hardy Weinberg equilibrium ने कहा कि हम ये मानते हैं, हम ये मानते हैं कि अगर पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, अगर पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, एलील फ्रीक्वेंसी में बदलाव नहीं हो रहा है, रैंडम मेटिंग चल रही है, ठीक है, और सबको बराबर मौका मिल रहा है। मतलब हम ये कह रहे हैं कि अगर पॉपुलेशन बड़ी है, ध्यान सुनेंगे, देखो मैं एक चीज समझाता हूं आपको, टोटल मान लो दस गायें हैं, एक मर जाएगी तो कुछ पर्टिकुलर एलील गायब भी हो सकती है, लेकिन अगर बड़ी पॉपुलेशन है तो एक दो के कम ज्यादा होने से उतना फर्क नहीं पड़ता। तो अगर लार्ज पॉपुलेशन है, रैंडम मेटिंग चल रही है, दूसरा उसके अंदर क्या है बेटा हमारे पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, सब लोगों का एज लगभग, मतलब मेल फीमेल लगभग बराबर है और वो गैमेट्स बना रहे हैं। जैसे याद करो जब हम अ, मतलब मेंडल का क्रॉस बनाते थे तो उसमें दोनों को बराबर मौका देते ना, कैपिटल टी, तो सबको बराबर मौका मिले तो इंटीग्रिटी मेंटेन रहेगी। इसका मतलब एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम मेंटेन रहेगा, इसका मतलब जीन पूल खुद को नहीं बदल रहा होगा। हम ये कह रहे हैं कि हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम जो है वो इस बात को सपोर्ट करता है, ध्यान से सुनेंगे बेटा, ध्यान से सुनेंगे, इस बात को सपोर्ट करता है। आप एक चीज देखो इसमें, ड्यू टू इंटरब्रीडिंग, देख रहे हो, ड्यू टू इंटरब्रीडिंग, क्लियर, सही है, interbreeding transfer of gene occur between two sister population, मेरे पास जीन पूल डिस्टर्ब हो सकता है। अब ये जीन पूल देख रहे हो, जीन पूल हमारे पास चेंज हो गया। कैसे चेंज हो गया आप खुद से देखो, gene pool is now change, है ना, जीन पूल हमारे पास बदल चुका है। कैसे बदल चुका आप देखो, अगर मेरे पास इनके बीच में रिप्रोडक्शन हो गई, इनके बीच में जीन फ्लो हो गया, तो ड्यू टू जीन फ्लो, मैं लिख रहा हूं इस बात को, due to gene flow, due to gene flow और मिलती जुलती population in sister population, sister population का मतलब है सेम स्पीशीज की, हमारे पास क्या होगा, जीन पूल बदलेगा। जब जीन पूल बदलता है तो जीन पूल बदलने का मतलब दो चीजें होती हैं, उसका साइज इंक्रीज होना या चेंज होना, दूसरा मैं कह रहा हूं नंबर ऑफ एलील का बदलना, हो सकता है नई जीन आ जाए, तो एक तरीके से जीन पूल बदल जाएगा। और जीन पूल बदलने का मतलब हम ये कह रहे हैं now it's integrity, now it's मतलब एक तरीके से इंटीग्रिटी का मतलब वैसा ही बने रहना, इंटीग्रिटी is change, उसकी इंटीग्रिटी क्या हो गई है, बदल गई। अगर आपको ये बात समझ आ गई तो आपको कुछ ऐसी सिचुएशन दिखेगी, ऐसा कुछ हो गया होगा, ठीक है, ये देख रहे हो, ये आ गई काउ ऐसी, फिर ये ये इनका हाइब्रिड कुछ ऐसा। तो इंटीग्रिटी कैसे चेंज हो सकती है? रिप्रोडक्शन के थ्रू, जीन फ्लो जिसे हम बोल रहे थे। अब हम ये कह रहे हैं बेटा, हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास, हमारे पास जीन पूल को बनाए रखने के लिए, देखो हम क्या कह रहे हैं, the gene pool maintains और try to maintain equilibrium in the gene and frequency of allele given by Hardy Weinberg equilibrium. Hardy Weinberg equilibrium ये कहता है कि जीन पूल खुद को बनाए रखे। बनाए रखने का मतलब यहां पर क्या है समझो ध्यान से। हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम कहता है कि मान लो ये कोई जीन पूल है, ये कोई जीन पूल है, ये जीन पूल क्या करे, खुद को क्या रखे बेटा, खुद को क्या रखे, कांस्टेंट रखे, मतलब जीन पूल बदले नहीं, not change, not change क्या नंबर, मतलब एलील चेंज ना हो, उसकी टाइप चेंज ना हो, ठीक है, not change. उसको हम कह रहे हैं कि जीन पूल चाहता है कि और मेंटेन रखना चाहता है एक इक्विलिब्रियम, किस चीज में, जीन के नंबर और फ्रीक्वेंसी जैसी चीजों में। मतलब जैसे ये एलील है, ये एलील जो है बेटा हमारे पास ये बनी रहे और कितने नंबर हैं वो भी बनी रहे। जैसे अगर आप ध्यान से देखें, अगर मैं देखूं यहां पर ध्यान से, तो ये वाली ज्यादा है हमारे पास, इनका अपना एक नंबर, इसको तो एक, एक फ्रीक्वेंसी बनी रहे, उसको मेंटेन करना है। तो जीन पूल क्या चाह रहा है, gene pool try to maintain, try to maintain, क्या मेंटेन करना चाह रहा है, इंटीग्रिटी, ठीक है। और उससे हम कहते हैं, उस कंडीशन को कहते हैं, वो जो कंडीशन है वो इंटीग्रिटी मेंटेन करने वाली condition of that stable gene pool, condition of stable gene pool को हम क्या नाम देते हैं, एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम का नाम देते हैं। और वो जेनेटिक इक्विलिब्रियम किसने दिया बेटा, वो जेनेटिक इक्विलिब्रियम दिया है किसने, हार्डी वीनबर्ग ने। तो हार्डी वीनबर्ग ने क्या किया है, एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम प्रोवाइड किया है। तो आप एक चीज समझो, according to Hardy Weinberg, according to Hardy Weinberg some genetic equilibrium exist. कुछ क्या एग्जिस्ट करता है, सम जेनेटिक इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करता है, और उसको मेंटेन रखने के लिए कुछ कंडीशंस हैं। ऐसा नहीं कि वो जेनेटिक इक्विलिब्रियम क्यों मेंटेन रहेगा। पहला, पहला large population size, second random mating हो, किसी को रोके नहीं, रैंडमली मेट कर रहे हैं, जिससे वो एलील ट्रांसफर होती है, क्योंकि रैंडम मेटिंग क्या करेगी, एलील का ट्रांसफर करेगी। तो अगर मैं आपसे कहूं, ध्यान से सुनेंगे बेटा, अगर आप ध्यान से देखो तो हार्डी वीनबर्ग क्या कहता है, Hardy Weinberg law describe a theoretical situation, एक ऐसी सिचुएशन डिस्क्राइब करता है in which population is undergoing no evolutionary changes, मतलब एक स्टेबल जीन पूल की बात करता है। मतलब हार्डी वीनबर्ग कहता है कि जीन पूल कांस्टेंट बना रहेगा, उसमें एलील फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहेगी, इसकी बात कर रहा है, कहीं ना कहीं एक स्टेबिलिटी की बात कर रहा है। तो ये कह रहा है हार्डी वीनबर्ग एक ऐसी सिचुएशन बता रहा है जिसमें एवोल्यूशनरी चेंजेस नहीं हो रहे हैं, क्योंकि अगर इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हुआ तो हम इस चीज को लेके बिल्कुल श्योर है कि अगर इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हुआ तो हमारे पास Evolution हो रहा होगा। तो ये चीज है, if it, it explain if evolutionary forces absent. कौन सी एवोल्यूशनरी फोर्सेस? मतलब एवोल्यूशनरी फोर्सेस एब्सेंट है, जैसे पॉपु-, उसके लिए पॉपुलेशन साइज बड़ा चाहिए, रैंडम मेटिंग चाहिए, ठीक है, each parent produce equal number of gamete, ये कंडीशन चाहिए, तो जेनेटिक इक्विलिब्रियम मेंटेन रहेगा। तो हम यहाँ पर बिल्कुल इस चीज को क्लियर कह रहे हैं बेटा, हम ये बात कह रहे हैं कि हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात करता है। तो हार्डी वीनबर्ग, हार्डी वीनबर्ग जो इक्विलिब्रियम है वो किसकी बात कर रहा है? एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की। जेनेटिक इक्विलिब्रियम का क्या मतलब हुआ कि gene pool is not changing, gene pool is stable, not changing. यहाँ पे नॉट चेंजिंग का क्या मतलब है? ना कोई बाहर से नई एलील आ रही है, सही है, और जो एग्जिस्टिंग एलील है वो खत्म भी नहीं हो रही है, मतलब चलती जा रही है। तो हम कह रहे हैं gene pool is stable not changing. इसका मीनिंग क्या निकालोगे? इसका मीनिंग ये निकालोगे, देखो इस चीज को समझो, हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम का मतलब एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम, जिसका मतलब gene pool is not changing. इसका मतलब ये हुआ, दिस इंप्लाइज, दिस इंप्लाइज, इसका मीनिंग ये निकला evolution is not occurring, evolution is not occurring. तो ये एक इनिशियल सिचुएशन बता रहा है कि भाई देखो Evolution नहीं हो रहा है, जीन पूल स्टेबल है। वो कैसे दिखा रहे हैं हम लोग? एक इक्विलिब्रियम के थ्रू दिखा रहे हैं। तो हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम किसकी बात करता है? जीन पूल की स्टेबिलिटी की, कि जीन पूल स्टेबल है, इक्विलिब्रियम बना हुआ है, ना एलील की क्या चेंज हो रही है, नंबर चेंज हो रही है, मतलब जो एलील थी वो उतनी ही बनी हुई है। जैसे हम कहते हैं कि उसकी फ्रीक्वेंसी मान लो कैपिटल ए 20 है तो वो और स्मॉल ए 20 है तो दोनों 50-50 है। कैपिटल ए 40 हो सकती है तो स्मॉल बी, स्मॉल ए भी 40 हो जाएगी। तो एक तरीके से उनकी फ्रीक्वेंसी अभी भी 0.5 है, तो ना उनकी फ्रीक्वेंसी बदले, ना डिफरेंट टाइप ऑफ एलील्स का नंबर चेंज हो, है ना, ना बाहर से कोई नई एलील आए। तो इसको एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात कर रहे हैं। और ये एक चीज बिल्कुल श्योर कह रहे हैं कि to maintain this equilibrium, to maintain this equilibrium, हमें क्या चाहिए इस इक्विलिब्रियम को मेंटेन करने के लिए, मुझे क्या चाहिए? तो मुझे ये चाहिए, सबसे पहले फर्स्ट मुझे लार्ज साइज पॉपुलेशन होनी चाहिए, उसमें आसानी से मेंटेन होगा। सेकंड, मान लो ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन हो तो रैंडम मेटिंग समझ में आना चाहिए। रैंडम मेटिंग का मीनिंग क्या है, मेरी बात समझना ध्यान से। अगर मैं किसी पर्टिकुलर एलील की, मान लो मैं काऊ दिखा रहा था आपको यहाँ पे, मान लो ये पर्टिकुलर एलील की कोई काऊ है, जैसे ये कैपिटल ए स्मॉल ए, इसमें कैपिटल आर स्मॉल आर है, बाकी सब में capital A small A, capital C small C, capital A small A, capital B small B, capital A small A, capital B, ऐसे करके काऊ है। मैं ये कह रहा हूं अगर मैं इस काऊ को रिस्ट्रिक्ट कर दूं किसी के साथ मेट करने के लिए, तो कहीं ना कहीं मैंने capital R small R allele का नेक्स्ट जनरेशन में फ्लो रोक दिया। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि हमें रैंडम मेटिंग करनी है। रैंडम मेटिंग से सारी एलील को इक्वल चांस मिलेगा, सारी एलील को क्या मिलेगा, इक्वल चांस। तो ये हम कह रहे हैं कि लार्ज साइज पॉपुलेशन चाहिए हमें, लार्ज साइज क्या चाहिए, पॉपुलेशन चाहिए। क्लियर, सही है, ठीक है। तो हम ये कह रहे हैं random mating, large size population. दूसरा ये चाहिए बेटा हमारे पास कि both parent, both parent produce equal gametes, है ना, प्रोड्यूस इक्वल गैमेट्स, मतलब दोनों को बराबर मौका मिले, और बाई पेरेंटल रिप्रोडक्शन हो, ऐसा नहीं कि हम दूसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की भी बात करेंगे तभी गैमेट्स बनेंगे। तो ये कुछ कंडीशंस चाहिए होती हैं। इसके साथ वो एवोल्यूशनरी फोर्सेस एब्सेंट चाहिए। अब ये एवोल्यूशनरी फोर्सेस कौन सी हैं? ये वो एवोल्यूशनरी फोर्सेस हैं जो उस जेनेटिक इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब कर सकती हैं, और वो एवोल्यूशनरी फोर्सेस मुझे एब्सेंट चाहिए। अगर मैं उस एवोल्यूशनरी फोर्सेस को एब्सेंट लिखूंगा, जैसे क्वेश्चन आ जाए, क्वेश्चन ये आएगा how Hardy Weinberg equilibrium can be maintain. पहला ऑप्शन आपको लिखा हुआ है small size population wrong, restricted mating wrong, फिर कह रहा है absence of natural selection. Now natural selection is a evolutionary force, वो एब्सेंट होना is maintain करेगा किसको, हार्डी वीनबर्ग को। ऐसे सोचना है क्वेश्चन को, क्योंकि इसके अच्छे क्वेश्चंस आते हैं बेटा सोचने वाले। मैं आपको बता भी दूं कि ये याद रख लो वो याद रख लो, उससे नहीं होगा। जब तक आपके दिमाग में बैठी हुई बात नहीं है वो क्लिक करेगा वहां पर, तभी आपको समझ आएगा। तो हमने यहां पर बोला large size population, random mating, both parent produce equal gamete, sexual reproduction, evolutionary forces absent. जब तक मैं ये बातें ना करूं, जब तक मैं ये बातें ना करूं, तब तक मुझे नहीं समझ आएगा कि मतलब कैसे वो मेंटेन। तो इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं हमने कंडीशंस की बात कर ली हार्डी वीनबर्ग में, कहीं ना कहीं हमने कंडीशंस की बात कर ली और हमने कहा कि ये कंडीशंस चाहिए मेरे पास इस इक्विलिब्रियम को मेंटेन रखने के लिए। मतलब अगर मैं चाहता हूं कि इस पर कुछ चीजें देख लो इस चीज को बेटा, इसका मतलब ये है कि अगर मैं जेनेटिक इक्विलिब्रियम की बात करता हूं तो जेनेटिक इक्विलिब्रियम का मतलब ये हुआ कि मुझे कोई बदलाव नहीं लाना। जेनेटिक इक्विलिब्रियम का मतलब no change in gene pool, no change in gene pool. तो no change in gene pool का क्या मतलब हुआ? No change in first frequency, first हम लोग कहेंगे frequency, change in frequency, frequency of any allele, उसकी फ्रीक्वेंसी में बदलाव नहीं होना चाहिए। दूसरा हम कहेंगे टाइप ऑफ एनी एलील, मतलब कोई नई एलील भी नहीं आनी चाहिए बाहर से, है ना। ना मुझे इनकी फ्रीक्वेंसी बदलनी है, ना मुझे इनका क्या बदलना है, टाइप। फ्रीक्वेंसी का मतलब यह है कि कैपिटल ए पॉइंट फाइव अगर पॉपुलेशन में है तो ये भी पॉइंट फाइव होनी चाहिए। अगर इनमें बदलाव आएगा तो हम कहेंगे Evolution हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि एनी चेंज, ध्यान से सुनो बेटा, यही चीज समझने की है, यही चीज समझने की आपको कि एनी चेंज, ध्यान से सुनेंगे, any change in this genetic equilibrium, समझो इस बात को, any change, any change in this genetic equilibrium means evolution is occurring, evolution is occurring. तो हार्डी वीनबर्ग ने एक्चुअल में जब प्रिंसिपल दिया वो एक लोकाई के लिए ही दे दिया, उसने कैपिटल बी और इसके लिए नहीं दिया, उसने कहा capital A small A, this is one loci. आप एनसीईआरटी चेक करोगे लोकस और लोकाई की बात की है, तो उसने वन लोकाई को लेके बोल दिया, वन लोकाई को लेके ये बोला कि allele frequency, allele frequency over generation, over generation is constant and equal to one, is constant and equal to one, and equal to one. तो वो कांस्टेंट है और किसके बराबर है, वन के बराबर है। तो आप ये चीज समझो ध्यान से बेटा, आप ये चीज समझो हमारे पास कि हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम एक जेनेटिक इक्विलिब्रियम है, जिसका मतलब है कोई चेंज नहीं जीन पूल पे, no change in gene pool का मतलब no change in, in gene pool का मीनिंग क्या है आप देख लो, उसका मीनिंग हम ये निकाल रहे हैं, मीनिंग ये निकाल रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी, मीनिंग ये निकाल रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगी, एलील not change. दूसरा मीनिंग क्या निकाल रहे हैं, type of any allele not change, इसका मतलब ये है, ठीक है, ये मतलब है। और हम इस चीज को एक लोकाई के लिए इसलिए उसने लिखा capital A plus small A बराबर में वन। इसका मीनिंग ये हुआ कि कैपिटल ए पॉपुलेशन में पॉइंट फाइव है, ये पॉइंट फाइव है, ये सम वन के बराबर आना चाहिए। तो इसने कहा कि मैं चाहे इस जनरेशन में लूं, अगली जनरेशन में लूं, दोनों का सम वन आएगा और दोनों पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव होनी चाहिए। ये तब है जब क्या हो, बड़ी पॉपुलेशन हो, दोनों को बराबर मौका मिलता रहे। और आप खुद भी देखो, अगर मैं मेंडल के क्रॉस की बात करूं, मेंडल के क्रॉस की सिंपल बात करूं, मान लो ये एफ वन जनरेशन थी, तो एफ वन जनरेशन में जब आप क्रॉस कराते थे तो capital T two by four है और स्मॉल टी भी टू बाई फोर है, पॉइंट फोर हो गया। एफ वन जनरेशन मतलब नेक्स्ट जनरेशन, उसमें मान लो ये आता है तो capital T one by four हो गया, small T one by four हो गया। फिर आ जाओ आप एफ टू में, एफ टू में अगर आपके पास ये प्रोजेनीज आती थी, आपको याद आएगा, फिर क्या हो गया, capital T four by eight हो गया, टोटल आठ एलील है, small T four by eight हो गया। तो इन तीनों जनरेशन में वन टू थ्री तीनों जनरेशन में कैपिटल टी पॉइंट फाइव आ रहा है और स्मॉल टी पॉइंट फाइव आ रहा है। इसका मतलब जेनेटिक इक्विलिब्रियम बना हुआ है। लेकिन किसी रीजन से अगर ये इंडिविजुअल मर जाए तो उसमें स्मॉल टी का क्या होगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा। इसे कह रहे हैं एवोल्यूशनरी फोर्सेस, कि मरने की बजाय ये बाहर चला गया पॉपुलेशन से, इसे एवोल्यूशनरी फोर्सेस कह रहे हैं। तो हम यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हैं कि एवोल्यूशनरी फोर्सेस जो हैं, आप इस चीज को समझो ध्यान से बेटा, एवोल्यूशनरी फोर्सेस हम ये कह रहे हैं कि हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम एक ऐसी थ्योरेटिकल, क्योंकि Evolution ना हो ये रियल बात नहीं है, ऐसी थ्योरेटिकल सिचुएशन बताता है जिसमें कोई एवोल्यूशनरी चेंजेस नहीं हो रहे हैं। अगर हम ये कह रहे हैं it, it explain if evolutionary forces absent होंगी, उसके लिए ये कंडीशन है, तो हमारे पास वो इक्विलिब्रियम मेंटेन रहेगा। तो कौन सी ऐसी एवोल्यूशनरी फोर्सेस हैं जो जेनेटिक इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करती हैं? तो forces which can disturb, which can disturb genetic equilibrium, ये उन फोर्सेस की बात कर रहा है, कौन सी ऐसी फोर्सेस हैं जो जेनेटिक इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करती हैं। उसमें पहली फोर्स है मेरे पास म्यूटेशन। अगर म्यूटेशन किसी एलील में हुआ तो टाइप ऑफ एलील बदलेगा कि नहीं बदलेगा? कैपिटल ए म्यूटेट करके कैपिटल आर बन जाए तो टाइप ऑफ एलील में बदल गया, जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो गया। दूसरा हम बात कर सकते हैं बेटा रिकॉम्बिनेशन। रिकॉम्बिनेशन का मतलब होता है अलग-अलग कॉम्बिनेशन में एलील्स का जाना, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू होता है। तो रिकॉम्बिनेशन कैसे होता है? अकर बाय सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसको समझना आपने ऐसे है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो रिकॉम्बिनेशन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो रिकॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, सेक्सुअल रिकॉम-, सेक्सुअल मतलब रिप्रोडक्शन से जो रिकॉम्बिनेशन होता है, उस रिकॉम्बिनेशन में, समझें इसे इसको, उस रिकॉम्बिनेशन में हम क्या बोलेंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो रिकॉम्बिनेशन होता है उसमें कई बार क्या होता है, एक एलील दूसरे के साथ आने के बाद उसके एक्सप्रेशन को अफेक्ट करती है। तो होता है क्या कि मान लो एक एनिमल है, उसमें वो दो एलील साथ आ गई, वो दोनों हार्मफुल एलील थी, वो ऑर्गेनिज्म मर गया, उससे क्या हो गया, वो एलील ही पॉपुलेशन में से गायब हो गई। तो नए नए कॉम्बिनेशन से कई बार क्या होता है, किसी एलील के एक्सप्रेशन में फर्क पड़ता है तो उसका नंबर कम ज्यादा हो सकता है। तो ये भी क्या है, एक फोर्स है। तीसरी फोर्स हमने बोली थी जीन फ्लो। जीन फ्लो का क्या मतलब है, एक तरीके से जीन माइग्रेशन। आप खुद से सोचो, अगर मैं बाहर से कोई काऊ को लाकर रिप्रोड्यूस करा दूं तो जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब होगा कि नहीं? आप सोचो जरा, नई एलील ऐड होंगी। तो जीन फ्लो क्या करता है, जीन फ्लो क्या करेगा, it it introduce it introduce new allele, और मान लो उस काऊ को वहां से हटा दें तो एक, एक काऊ एलील के साथ कम भी हो गई एलील, और रिमूव पर्टिकुलर एलील्स, कुछ एलील को हटा सकता है या कुछ एलील को ला सकता है। तो इसके थ्रू भी जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब होता है। तो मेरे पास तीन रीजन तो ये हो गए, दो इंपॉर्टेंट रीजन है, एक हमारे पास जेनेटिक ड्रिफ्ट, ठीक है, एक हमारे पास क्या है बेटा, उसको मैं अलग से बता रहा हूं, जेनेटिक ड्रिफ्ट, जेनेटिक ड्रिफ्ट, और दूसरा हमारे पास नेचुरल सिलेक्शन। इस पे हम लोग अब बात करने वाले हैं। मुझे लग रहा है कि मैंने जो ये डिस्कशन किया ये थोड़ा सा पॉजिटिव था आपके लिए, चीजों को समझने के लिए। अब बेटा देखो, मतलब मैं अभी भी मानता हूँ evolution is one of the most, मतलब, ऐसा chapter, one of the most difficult chapter अगर उसको सही से ना समझाया जाए। और मैं कोशिश कर रहा हूँ पूरी उसके लिए, और मतलब ट्राई भी कर रहे हैं कि आपको वो सारे क्वेश्चन समझ के बना रहे हो, ठीक है, कैसे नहीं बना रहे हो कि हवा में चल रहा है, समझ के बना रहे हो, ठीक है, क्योंकि अगर आप समझ के नहीं बना रहे हैं तो फिर फायदा नहीं हुआ ना उसका। अगर कुछ हल्का सा वेरिएंट आ गया फिर याद कर लो उसे अगले साल के लिए, तो वो ऐसे नहीं होगा ना। आप जब तक चीजों को समझोगे नहीं तब तक आपको पता नहीं चलेगा उसका सोल्यूशन क्या है। तो अब हम बात करेंगे जेनेटिक ड्रिफ्ट की, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखो जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है समझना ध्यान से। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या है, हम क्या बोल रहे हैं सुनो ध्यान से। What is genetic drift? It change occur in small population. अगर चेंज स्मॉल पॉपुलेशन में हो, वो नॉन डायरेक्शनल होगा, रैंडम होगा और may be non adapted. This fluctuation can decrease और इंक्रीज सम एलील ड्रास्टिकली। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। देखो, मान लो आपके पास एक ये पॉपुलेशन है, ठीक है, हम यही चीज कर रहे थे कल भी, इसमें ये एलील है, ठीक है, क्लियर। इसमें एक ये जो मैं डॉट्स दिखा रहा हूं, दे आर डिफरेंट एलील्स, ठीक है, दे आर डिफरेंट एलील्स, ये डिफरेंट एलील्स हैं, है ना। अलग अलग कलर बना रहे, बड़ा मजा आ रहा है, है? कुछ कह रहे होंगे सर को बड़ा मजा आ रहा है, नए नए रंग बना रहे हैं। देखो ये डिफरेंट एलील्स हैं, ठीक है। हम ये कह रहे हैं, हम यहाँ पर ये देखो जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या कहता है, जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या कह रहा है कि मान लो, मैं आपको सिंपल समझाता हूं, मान लो आपके पास जो पॉपुलेशन है इसमें ये बेनिफिशियल एलील है, बेनिफिशियल, ये वाली जो है, ये वाली ये हार्मफुल है, ये वाली जो है मेरे पास हार्मफुल है। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या है, किसी रीजन से, वो रीजन अभी आपको बताएंगे, किसी रीजन से ये पॉपुलेशन, किसी रीजन से ये पॉपुलेशन एक स्मॉल पॉपुलेशन में कन्वर्ट हो गई ऐसे, और उसमें सारी एलील ना आके कुछ सिलेक्टेड एलील ही आई है, सारी एलील ना आके कुछ सिलेक्टेड एलील ही आई, मान लो सिर्फ ये आई किसी रीजन से, रीजन नहीं पता हमें। तो हम ये कह रहे हैं कि जब ये, अगर आप ध्यान से देखो तो ये तो रैंडम हुआ है ना, हमें नहीं पता क्यों हुआ ऐसा, लेकिन अभी हम रीजन देखेंगे। हम कह रहे हैं what is genetic drift, it is change occur in small population, it is non directional, क्योंकि हम ये रैंडमली हो गया अचानक से, तो हमें नहीं पता ये किस डायरेक्शन में हुआ, ठीक है, नॉन डायरेक्शनल, तो इसका मतलब इसको हम क्या कह रहे हैं, सबसे पहले ये एक तरीके से क्या है, ये स्मॉल पॉपुलेशन है, तो किसी तरीके से अगर बड़ी पॉपुलेशन स्मॉल पॉपुलेशन में आ जाए, अब उसके बाद जो उसमें चेंज होंगे, उसके बाद जो उसमें चेंज होंगे, सुनना ध्यान से बेटा, अब मैं क्या बोल रहा हूं उसको समझना। अब इसके बाद जब ये पॉपुलेशन वापसी बड़ी होगी, उसके बाद ये पॉपुलेशन जब वापसी बड़ी होगी, समझना इस चीज को, वापसी बड़े होने का क्या मतलब हुआ, मैं ये कह रहा हूं, मान लो ये पॉपुलेशन फिर से बड़ी हो गई, ठीक है, समझो इसे एक बार, ये फिर से बड़ी हो गई, अब इसमें यही मेंबर तो बढ़ेंगे जो थे, और तो कोई बढ़ेगा नहीं, जो यहां पर आए वही बढ़ेंगे, ये देखो यही वाले बढ़ेंगे। अब अब देख लो आप खुद से, ये जेनेटिक ड्रिफ्ट है, इसमें और इसमें बदलाव आ गया। मैं क्या बोलना चाह रहा हूं सुन लो। जेनेटिक ड्रिफ्ट का मतलब होता है कि ये स्मॉल पॉपुलेशन में क्या हो रहा है, नॉन डायरेक्शनल, ये किसी भी डायरेक्शन में चला गया। नॉन डायरेक्शनल का मतलब है रेंडमली कुछ एलील सिलेक्ट हो गई, ये रैंडम हुआ है। तो स्मॉल पॉपुलेशन में ये जो चेंज हुआ है ये रैंडम है, चेंज is random. तो हमने यहां पर ये बोला कि किसी रीजन से, हमने बोला due to some reason, due to some reason अगर मेरे पास ये लार्ज पॉपुलेशन में से स्मॉल पॉपुलेशन आ जाए, उसमें जो बदलाव हुए एक तरीके से वो रैंडम है, नॉन एडप्टिव है, क्योंकि हार्मफुल एलील भी मेरे पास देख लो बढ़ गई, तो जरूरी नहीं है कि कोई बेनिफिशियल एलील ही बढ़े। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट याद रखना, हमेशा याद रखना, स्मॉल पॉपुलेशन में नॉन डायरेक्शनल नॉन एडप्टिव बदलाव होने से, किसमें, एलील फ्रीक्वेंसी में, उसे जेनेटिक ड्रिफ्ट कहते हैं। ड्रिफ्ट क्या होता है, बहुत बड़े लेवल का चेंज। तो अगर आप ध्यान से देखो हमारे पास हुआ किसमें है, स्मॉल पॉपुलेशन में एक बड़ा चेंज हुआ है, देख रहे हो एलील में ड्रास्टिक इंक्रीज हो गया। जैसे ये एलील तो गायब ही हो गई, अगर आप ये देखो ये यहां प्रेजेंट नहीं है, तो कुछ एलील लॉस हो जाएगी, कुछ गेन हो जाएगी। तो हम ये कहेंगे, आपको क्या क्या याद रखना है, genetic drift is large fluctuation in a small population which is non adaptive, मतलब हो सकता है कोई बेनिफिट ही ना हुआ हो इसका, which is non directional, किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है, क्योंकि हुआ क्या था, किसी कारण से छोटी पॉपुलेशन बन गई थी। ये जो कारण है वो कारण हम लिखते हैं, ये छोटी पॉपुलेशन बनने का जो कारण है वो हम लिखते हैं बॉटलनेक इफेक्ट और हम लिखते हैं फाउंडर इफेक्ट। तो ये जो कारण है उसका नाम बॉटलनेक इफेक्ट और फाउंडर इफेक्ट है, जिसकी वजह से ये छोटी पॉपुलेशन बनी, और जब ये बड़ी होगी तो नॉर्मल ऐसी दिखेगी। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या है, जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या है, इस ओरिजिनल पॉपुलेशन से ये पॉपुलेशन बिल्कुल ड्रिफ्ट हो गई, अलग हो गई। क्यों? क्योंकि बीच में ये एक छोटी पॉपुलेशन में कन्वर्ट हुई और ये चेंज जो था एक रैंडम जैसा था, नॉन डायरेक्शनल था, नॉन एडप्टिव था, और जब ये बड़ी हुई, जब ये पॉपुलेशन बड़ी हुई तो ये बिल्कुल अलग हो चुकी थी, इसमें से कुछ एलील बिल्कुल जा चुकी थी और कुछ ही सिलेक्ट हो पाई थी। इसे हम जेनेटिक ड्रिफ्ट कहते हैं। और ये छोटी पॉपुलेशन में क्यों बदला, कैसे बदला, उसका रीजन है बॉटलनेक और फाउंडर इफेक्ट। तो हम ये कहते हैं कि जेनेटिक ड्रिफ्ट का रीजन है बॉटलनेक इफेक्ट और फाउंडर इफेक्ट। वो आपको मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान से देखो बेटा। Reason for genetic drift is bottleneck effect और फाउंडर इफेक्ट। सबसे पहले बॉटलनेक इफेक्ट सुनो, ध्यान से सुनो बच्चे, ध्यान से सुनो। What is bottleneck effect? Bottleneck effect is, मेरे पास ये टेन थाउजेंड मान लो या एक लाख के आसपास बीटल है, ठीक है, बीटल है, ठीक। जो हमारे पास हमने कहा ना पॉपुलेशन घटी अचानक से, वो क्यों घटी? क्योंकि एक सीजन आ गया। ये सीजन मान लो मेरे पास स्प्रिंग है, स्प्रिंग सीजन आ गया। फिर मेरे पास क्या हुआ, मैंने कहा सीजनल फ्लक्चुएशन हुई। सीजनल फ्लक्चुएशन होने से मेरे पास यहां 1000 बीटल बच गए बस, और ये टाइम था मेरे पास विंटर का। दोबारा से जब फेवरेबल सीजन आया, मान लो मैं कहता हूं ऑटम आ गया, ऑटम फेवरेबल है, इसका फेवरेबल है, तो उसमें मान लो फिर से 1 लाख हमारे पास ये हो गई, बीटल हो गई। तो हम ये कह रहे हैं कि वो जो छोटी पॉपुलेशन होने का जो रीजन है वो सीजनल फ्लक्चुएशन है। सीजनल फ्लक्चुएशन का मतलब ये हुआ कि किसी सीजन की वजह से किसी रीजन, कोई ऐसा रीजन हुआ जैसे मान लो अचानक से कोई कैलेमिटी आ गई, उस वजह से पॉपुलेशन अचानक से घट गई। ठीक है, जैसे मैं आपको कहता हूं कि भाई, अगर मैं कहता हूं कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, मैं कहता हूं एक, एक रिवर है, रिवर के पास, ध्यान से सुनना, रिवर के पास में मेरे पास 1000 टाइप की कोई, अ, एंड्स हैं। अचानक से क्या हो गया, फ्लड आ गई, उसमें से सिर्फ 10 टाइप की एंड्स बची, बाकी सब मर गई। अब वो जो 10 टाइप की एंड बची, दोबारा कंडीशन हुई, हुई जब उसने 1000 बनाया अपना नंबर, तो अब वो ओरिजिनल पॉपुलेशन से बदल गई। तो ये जो फ्लड आया, ये जो टेम्परेचर में चेंज आया, this is seasonal fluctuation. इस सीजनल फ्लक्चुएशन की वजह से एक बॉटल नेक आता है। बॉटल नेक क्या होता है? पतला। तो एक ऐसा टाइम आता है जब पॉपुलेशन कम हो जाती है। तो यही आपको मैं समझाने की कल भी कोशिश कर रहा था कि आपको इनमें सिमिलरिटी क्यों लग रही थी बॉटल नेक इफेक्ट में, क्योंकि डायग्राम सेम बना रहा था मैं। आप देखो जरा मैं क्या कह रहा हूं बेटा, मान लो ये ओरिजिनल पॉपुलेशन है, इस ओरिजिनल पॉपुलेशन में मैं कह रहा हूं 1000 टाइप की जो बीटल्स हैं वो इस तरीके की है, ठीक है, 1000 टाइप की जो बीटल्स हैं वो ऐसी उनमें एलील फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, ये एलील्स हैं उनकी, ठीक है, ये एलील्स हैं, ठीक है, ये एलील्स हैं हमारे पास, ठीक है। अब मैंने क्या करा, मैंने कहा कि ड्यू टू किसी रीजन से, मान लो मैंने सीजन बदला, सीजन बदलने की वजह से फ्लक्चुएशन हुई, तो सीजन बदलने की वजह से ये पॉपुलेशन छोटी हो गई। अब ये छोटी होने का मतलब ये हो गई ऐसी, तो इसमें किसी रीजन से फिर यही लोग बचे, ज्यादा बचे नहीं, यही वाले बचे जिनमें ये वाली एलील्स थी, सिर्फ ये वाले बचे। तो ये जो रीजन है ये क्या हुआ है, अगर मैं आपसे कहूं बॉटलनेक का मतलब यहां पर क्या हुआ है, सीजनल फ्लक्चुएशन। ये सीजनल फ्लक्चुएशन की वजह से पॉपुलेशन का घटना, फिर बाद में जब वो वापसी बढ़ेगी, वापसी कैसे बढ़ेगी भाई, वापसी इसको बड़ा कर दो पॉपुलेशन को, ठीक है, वापसी बड़ा कर दो बेटा, वापसी बड़ा कर दो, तो इसमें यही वाले मेंबर आ गए ऐसे। तो ये जो सीजनल फ्लक्चुएशन है ये बॉटलनेक है, मतलब सीजन की वजह से हुआ है, तो ये वाले नंबर बढ़ गए ना सिर्फ। तो देख रहे हो कुछ एलील गायब ही हो गई। ये, ये पूरा जेनेटिक ड्रिफ्ट है, इस छोटे होने का रीजन सीजनल फ्लक्चुएशन है, इसे बॉटलनेक कह रहे हैं। इसे हम क्या बोल रहे हैं, बॉटलनेक इफेक्ट कह रहे हैं। यही चीज मैं आपको कल दिखा रहा था। बॉटलनेक का मतलब कि ऐसे तो इस बॉटल में पूरा भरा हुआ है ऐसे अलग-अलग, लेकिन जब ये नेक में से पास हुआ तो नेक पतला है, सारे ना पास होके कुछ ही एलील पास हुई, तो इसका मतलब उस डिफिकल्ट कंडीशन से कुछ ही पास हुई, तो उसे बॉटल नेक कह रहे हैं। और जब बॉटल नेक की वजह से बाद में जब ये वापसी बढ़ेगा, ऐसी बॉटल बनाऊंगा मैं यहां से, तो एलील फ्रीक्वेंसी बदल चुकी होगी। ठीक है, अब what is, uh, हमारे पास फाउंडर इफेक्ट। फाउंडर इफेक्ट में क्या होता है ये सुनो ध्यान से, अब आपको समझ आएगी बात। देखो, this is population, original population, इसमें हमारे पास एलील्स हैं। तो फाउंडर इफेक्ट में क्या होता है कि मेरे पास जो ओरिजिनल मेंबर होते हैं उसमें से कुछ बाहर जाते हैं, मतलब एक तरीके से नई ज्योग्राफी पे जाते हैं। इसका मतलब ये हो गया बॉटल नेक इफेक्ट में तो वहीं रहते हैं, मर जाते हैं, लेकिन यहां पर क्या हुआ, पॉपुलेशन कैसे घटी, नई ज्योग्राफी पे मूव कर गए। तो यहां पर क्या होगा, ये क्या हुए, ये नई ज्योग्राफी पे मूव किए। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये यहां से मेरे पास ये नई ज्योग्राफी पे मूव किए, तो पॉपुलेशन साइज क्यों डिक्रीज किया, क्योंकि ये मूव किया नई ज्योग्राफी पे, नई ज्योग्राफी पे चले गए। तो एक तरीके से बॉटल नेक इफेक्ट में मर गए, यहां पर नई जगह चले गए। देख रहे हो फर्क, वहां पर वो थे वहीं, लेकिन पॉपुलेशन घट के एक लाख से दस हजार वही वाली ओरिजिनल पॉपुलेशन घट गई थी, उसने जगह नहीं बदली, बॉटल नेक बना। लेकिन यहां पर ये क्या हुए, ये यहां से नए प्लेस पे चले गए। जब नए प्लेस पे मूव किए तो सारे तो नहीं करेंगे, ओनली फ्यू मूव करेंगे। जब कुछ ही मूव करेंगे तो पॉपुलेशन भी छोटी होगी उस वक्त। तो जब गए तो छोटी पॉपुलेशन गई और छोटी पॉपुलेशन में कुछ ही एलील जा पाई, सारी जा भी नहीं पाई, तो कुछ ही एलील जा पाई। तो हमने कहा ठीक है, कुछ एलील जा पाई। और जब ये पॉपुलेशन फिर बढ़ी, जब ये पॉपुलेशन फिर वापसी बढ़ी, ये वाली, ये पॉपुलेशन फिर वापसी बढ़ी हमारे पास, ठीक है, वापसी बढ़ गई, तो आप देखो यही वाले नंबर ज्यादा हो जाएंगे। आप समझो ध्यान से। तो बॉटल नेक और जो मेरे पास फाउंडर इफेक्ट है वो क्या है, सुनो ध्यान से। देखो, very few individual become isolated. Now very few individual जो यहां से बाहर गए, है ना, वेरी फ्यू इंडिविजुअल यहां से मेरे पास क्या करे, बाहर गए, यहां से बाहर निकल के चले गए, नई ज्योग्राफी पे चले गए, ये रे वो, और फिर इनकी पॉपुलेशन बढ़ी तो ऐसी हो गई। तो ये क्या है, फाउंडर इफेक्ट है। ये क्या है, फाउंडर इफेक्ट। तो हो फाइनली जेनेटिक ड्रिफ्ट रहा है, फाइनल तो जेनेटिक ड्रिफ्ट ही आ रहा है, लेकिन हुआ कैसे, कुछ लोगों के मरने की वजह से हुआ, that is, that is, बोलो, that is bottleneck effect. मान लो एक लाख पॉपुलेशन थी, दस हजार बचे, पाँच हजार बचे, बाद में फिर पॉपुलेशन बढ़ी, that is bottleneck. लेकिन उस ओरिजिनल पॉपुलेशन से नई जगह चले गए, वहाँ उन्होंने नई पॉपुलेशन बनाए, तो इनको हम बोलेंगे फाउंडर मेंबर। नई पॉपुलेशन के क्या बोलेंगे इनको? फाउंडर मेंबर बोलेंगे, और ये फाउंडर मेंबर है, तो इसे हम क्या याद रखेंगे? आ, हम कहेंगे आ, मतलब फाउंडर इफेक्ट। ठीक है, क्लियर? ये देख रहे हो न्यू आइसोलेटेड ज्योग्राफिकल एरिया। ठीक है, तो यहाँ ज्योग्राफिकल आइसोलेशन हुई है, तो क्वेश्चन आएगा genetic drift due to geographical isolation is known as founder effect. Genetic drift due to seasonal fluctuation और डेथ ऑफ इंडिविजुअल और decrease in population drastically is known as, known as bottleneck effect. ये करना है हमें। ठीक है, अब ये मैंने आपको फिर से समझा दिया है सारा, सारा आपको। ठीक है, क्लियर, फिर से समझा दिया आपको। ठीक है, क्लियर, दोबारा बता दिया मैंने बेटा आपको ये सारा। अब आ जाओ जरा आगे की कहानी। इसके बाद बेटा हमने देखो यही फाउंडर इफेक्ट है, कुछ पॉपुलेशन इतने लोग माइग्रेट कर गए, आप खुद देखो ना, ये इतने लोग यहाँ से माइग्रेट करके बाहर चले गए, तो ये एक तरीके से फाउंडर पॉपुलेशन है, फाउंडर पॉपुलेशन। फिर वहाँ से इनका साइज बढ़ना स्टार्ट हुआ, तो ये अलग हो गई ना, ये इस वाले से तो बिल्कुल ही अलग हो गई। ठीक है, क्लियर। तो ये कह रहे हैं इसको फाउंडर इफेक्ट कह रहे हैं, इसको हम क्या कह रहे हैं, फाउंडर इफेक्ट कह रहे हैं। क्लियर, इसको हम क्या कह रहे हैं, फाउंडर इफेक्ट कह रहे हैं। अब मेरी बात सुने ध्यान से। अब हमारे पास क्या है, नेचुरल सिलेक्शन की हम बात कर रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे। अब हम क्या बात कर रहे हैं, नेचुरल सिलेक्शन की। नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है मैं आपको बता देता हूं, ध्यान से सुनेंगे। नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है हमारे पास, देखें नेचुरल सिलेक्शन ये होता है, अगर हम अगली एवोल्यूशनरी फोर्स की बात कर रहे हैं, नेचुरल सिलेक्शन होता है कि मतलब स्पीशीज हैं, मतलब एक ही स्पीशीज के मेंबर हैं, जैसे हम इंट्रा स्पेसिफिक इंटर स्पेसिफिक होता है, हम लिखते हैं differential success in survival and reproduction. मतलब ऑर्गेनिज्म की उस गिवन कंडीशन में ज़िंदा रहने की और रिप्रोडक्शन करने की सक्सेस अलग अलग है। मतलब कोई ज़्यादा कैपेबल है, कोई कम कैपेबल है। मतलब ऑर्गेनिज्म जो अपने रिसोर्सेज ज़्यादा यूज़ करके खुद को सरवाइव करवा ले और बच्चे छोड़ पाए, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम कहते हैं नेचुरल सिलेक्शन। तो नेचुरल सिलेक्शन का मतलब एबिलिटी जिसके थ्रू वो क्या कर सके, रिसोर्सेज बेटर यूटिलाइज कर सके और ज़्यादा प्रोजेनी छोड़ सके, उसे हम क्या बोलते हैं? नेचुरल सिलेक्शन बोलते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं? नेचुरल सिलेक्शन बोलते हैं। अब नेचुरल सिलेक्शन जो बेटा हम लोग बात करने वाले हैं वो उसकी टाइप होती है हमारे पास। एक्चुअल में हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि नेचुरल सिलेक्शन कैसे काम करता है। तो हमारे पास क्या होता है, तीन टाइप की हम नेचुरल सिलेक्शन की बात करते हैं। एक क्लासिफिकेशन तो ये है, three type of natural selection, कि वो किस तरीके से काम करता है। देखो मैं मेरी बात समझना ध्यान से। हमारे पास नेचुरल सिलेक्शन जो है रिजेक्ट और सिलेक्ट इंडिविजुअल को करता है, लेकिन हम इन जनरल कहते हैं वो काम पॉपुलेशन पे करता है। मतलब अगर हम कहें कि नेचुरल सिलेक्शन किस यूनिट पे काम करता है, एक पॉपुलेशन पे काम करता है, उनमें से कुछ को सिलेक्ट करता है, कुछ को रिजेक्ट करता है। सिलेक्ट और रिजेक्ट वो इंडिविजुअल को करता है, इफेक्ट पॉपुलेशन पे आता है। तो तीन टाइप ऑफ नेचुरल सिलेक्शन है। एक है डायरेक्शनल, एक हमारे पास क्या है डायरेक्शनल, दूसरा हमारे पास क्या है स्टेबिलाईजिंग, तीसरा हमारे पास क्या है डिसरप्टिव। ठीक, एक हमारे पास डायरेक्शनल है, एक हमारे पास स्टेबिलाईजिंग है और तीसरा हमारे पास क्या है डिसरप्टिव। डायरेक्शनल क्या होता है इसको समझना है हमने, ठीक है, हमें डायरेक्शनल क्या है इसको समझना है। आपको एक चीज समझ आनी चाहिए बेटा, डायरेक्शनल को हम कैसे देखते हैं। मान लो मेरे पास ये इस तरीके से मैंने नंबर ऑफ फिनोटाइप लिखा हुआ है, ध्यान से सुनना मैं जो आपको बताने वाला हूं, देखो ध्यान से। डायरेक्शनल का क्या मतलब है, मैंने इस एक्सिस पर नंबर ऑफ फिनोटाइप लिखे हुए हैं और यहाँ पर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। मान लो मैं वेट लिख सकता हूँ, टेम्परेचर लिख सकता हूँ, कुछ भी, कोई भी कंडीशन, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर वेट लिख देता हूँ, या मान लो मैं एक लिखता हूँ विंग साइज, बर्ड का विंग साइज लिख देता हूँ। मेरे पास ये पॉपुलेशन है, ठीक है, मेरे पास ये पॉपुलेशन है। यहां पर जो विंग साइज है मान लेते हैं थ्री सेंटीमीटर है।
यहाँ जो विंग साइज है मेरे पास ये 5 सेंटीमीटर है, यहाँ पर विंग साइज है ये मेरे पास 1 सेंटीमीटर है बर्ड का, ऐसा कुछ कर रहे हैं हम लोग। तो डायरेक्शनल का मीनिंग ये है कि कंडीशन बदलेगी किसी एक डायरेक्शन में, मतलब मेरे पास इसे मीन एवरेज वैल्यू कहते हैं। मीन एवरेज मतलब ये एवरेज वैल्यू है, ये एवरेज वैल्यू है और ये एक्सट्रीम्स हैं। एक्सट्रीम का मतलब हो गया, एक्सट्रीम है मेरे पास, ये एक्सट्रीम है, ठीक है, ये एक्सट्रीम है। तो मैं आपको अगर कहूँ, ध्यान से सुनो, ये मेरे पास इनिशियल सिचुएशन है, this is initial situation. हमेशा याद रखो डायरेक्शनल जो होगा, डायरेक्शनल जो होगा वो कैसे होता है जब कंडीशंस बदल रही होती हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि मेरे पास एनवायरमेंट कंडीशनल बदल रही है, मतलब एनवायरमेंट चेंज हो गया। अब मेरे पास क्या हो गया, एनवायरमेंट चेंज हो गया। जब एनवायरमेंट चेंज हुआ तो मेरे पास कोई एक एक्सट्रीम की तरफ मूव कर गया। मतलब अब मेरे पास देखो क्या, क्या डाटा दे रहा हूँ मैं आपको, डाटा क्या दे रहा हूँ मैं आपको, डाटा दे रहा हूँ कि मेरे पास 10 बर्ड्स हैं जिनकी विंग का साइज 1 सेंटीमीटर है, 10 बर्ड्स ऐसे हैं जिनका 1.5 सेंटीमीटर है, ठीक है, 15 बर्ड्स ऐसे हैं जिनके विंग का साइज 3 सेंटीमीटर है, ठीक है। मेरे पास 20 बर्ड्स ऐसे हैं जिनमें विंग का साइज मेरे पास 3.5 सेंटीमीटर है, ठीक। मेरे पास 10 बर्ड्स ऐसे हैं जिनमें विंग्स का साइज 5 सेंटीमीटर। तो अगर आप ध्यान से देखो, पहले मेरे पास पीक 3 सेंटीमीटर पर मैक्सिमम फिनोटाइप था, 3 पर था, लेकिन अभी 3 पर 15 बर्ड्स हैं। अब ये 20 बर्ड्स की तरफ मूव कर गया, मतलब ये इधर मूव कर गया, इधर मूव कर गया, कंडीशन बड़ी विंग्स को सपोर्ट कर रही है। तो कहीं ना कहीं मेरे पास जो पीक है वो अब किस पे चला गया, 3.5 सेंटीमीटर पे चला गया। इसका मीनिंग ये हुआ कि जैसे कंडीशन बदली उसने क्या किया, दोनों एक्सट्रीम में से किसी एक को सिलेक्ट करना स्टार्ट हुआ। तो ये मीन एवरेज वैल्यू से किसी एक तरफ, आइदर साइड, बोथ साइड नहीं, आइदर साइड शिफ्ट करता है विद चेंज इन कंडीशन, उसे हम डायरेक्शनल कहते हैं। तो डायरेक्शनल सिलेक्शन का मतलब होगा कि हमारे पास क्या होता है, phenotype, phenotype change to either side of mean average value. जो एवरेज वैल्यू थी उससे किसी एक तरफ सिलेक्ट हो जाए, किसी एक तरफ जाने लगे, उसे डायरेक्शनल कहते हैं, किसी एक तरफ जाने लगे। और इसका बेस्ट एग्जांपल इंडस्ट्रियल मेलानिज्म और डीडीटी वाला है। मेरी बात समझना ध्यान से, डीडीटी इंडस्ट्रियल मेलानिज्म वाला कैसे है, जैसे हुआ क्या, जैसे जैसे एनवायरमेंट में पोल्यूशन बढ़ा जैसे जैसे चारकोल इकट्ठा होता गया, ब्लैक मॉथ सिलेक्ट होता चला गया, that is directional. पहले व्हाइट का नंबर ज्यादा था, फिर ब्लैक का कम था, ठीक है, तो वो ब्लैक की तरफ शिफ्ट हो गया। अगर व्हाइट और ब्लैक दोनों पे रहता तो अलग चीज बात करते हैं, हम कह रहे हैं व्हाइट से ब्लैक की तरफ शिफ्ट हो गया, या हम डीडीटी यूज करा तो डीडीटी रेजिस्टेंस की तरफ आ गया। या आप खुद से देखो, जो हमने हम एनिमल जो एनिमल ब्रीडिंग करते हैं, हाइब्रिडाइजेशन करते हैं एनिमल्स की, या कोई हम प्लांट सिलेक्ट करते हैं, तो हम सिलेक्शन करते करते किस तरफ सिलेक्ट कर रहे हैं, नेचर किसको सिलेक्ट करती है, जो डिजीज रेजिस्टेंट हो। हमने किस तरफ सिलेक्ट किया, हमने कहा डिजीज रेजिस्टेंट तो चाहिए, मुझे प्रोडक्शन ज्यादा चाहिए, तो नेचर ने प्रोडक्शन वालों को उतना सिलेक्ट नहीं किया हुआ था। अगर मैं आपको कहूं कि ह्यूमन ने जो मैन मेड डोमेस्टिकेशन है उसके थ्रू कौन सा सिलेक्शन किया, डायरेक्शनल, उसने उस तरफ सिलेक्ट कर लिया है जिस तरफ उसे चाहिए, मतलब उसने क्या किया, उस तरफ उसे सिलेक्ट कर लिया, मैन मेड सिलेक्ट करा। अच्छा, नेचर बदले और अपने अकॉर्डिंग दूसरे फिनोटाइप को सिलेक्ट करता रहे मीन एवरेज वैल्यू के अलावा, तो उसे हम क्या बोलते हैं, डायरेक्शनल सिलेक्शन कहते हैं। उसका एग्जांपल डीडीटी और ये हो गया। मीन एवरेज से इधर भी जा सकते थे, इधर भी जा सकते थे, दोनों एक्सट्रीम के तरफ चले जाएं। आप देखो खुद से, मैंने यहां पे 20 बर्ड्स लिखे हैं 3.5 के, इसका मतलब अब जो पीक आएगा, पीक ग्राफ का मैं बनाऊंगा वो 3.5 पे बनाऊंगा, ऐसे होता है। क्लियर? इसे कहते हैं हम डायरेक्शनल सिलेक्शन। अब मान लो अगर मैं लिखता हूं स्टेबलाइजिंग, तो स्टेबलाइजिंग के लिए कंडीशन होगी कि जो कांस्टेंट कंडीशन होती है उसमें क्या होती है, हमारे पास कांस्टेंट कंडीशन होती है। तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा, ध्यान से सुनेंगे बेटा, आपको कुछ ऐसा दिखता। मान लो मैंने ऐसा ही ग्राफ बना दिया, यहां पे वन सेंटीमीटर लिखा, यहां पे मैंने क्या लिख दिया था, फाइव सेंटीमीटर बर्ड्स को लेके, यहां मैंने तीन सेंटीमीटर लिखा, ठीक है। इनिशियल सिचुएशन ये थी, इनिशियल ये थी कि वन सेंटीमीटर वाले दस बर्ड थे, ठीक है। उसके बाद 1.5 वाले मान लो मेरे पास थोड़े ज्यादा थे, 15 बर्ड्स मान लेते हैं। थ्री सेंटीमीटर वाले 25 बर्ड थे, फोर सेंटीमीटर वाले जिनके विंग्स थे वो मान लेते हैं मेरे पास पंद्रह बर्ड्स थे, और फाइव सेंटीमीटर वाले मेरे पास क्या थे, मान लेते हैं पांच बर्ड्स थे। ऐसा बर्ड्स की पॉपुलेशन मैंने देखा। स्टेबलाइजिंग का मीनिंग ये है, कंडीशन और ज्यादा कांस्टेंट हो गई, मतलब कंडीशंस कांस्टेंट हो गई हैं, उसकी वजह से मीन एवरेज वाला ज्यादा सिलेक्ट हो जाएगा, एक्सट्रीम हट जाएंगे। तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा कि वन सेंटीमीटर वाला एक बर्ड बचा या एक भी नहीं है, कोई पॉपुलेशन नहीं। तो आपको यह दिखा कि हो सकता है 1.5 वाले पांच बर्ड, ठीक है, थ्री सेंटीमीटर वाले पचास बर्ड, सबसे ज्यादा बर्ड यही हो गए, ठीक है। फोर सेंटीमीटर वाले भी पाँच बर्ड रह गए और फाइव सेंटीमीटर वाले हो सकता है एक बर्ड रख दो। तो अगर आप देखो ये तीन वाले मीन एवरेज वैल्यू और ज्यादा सिलेक्ट होगी फिनोटाइप की तरफ, यहां और ज्यादा सिलेक्ट होगी, ये बढ़ गया, ठीक है, नंबर ऑफ फिनोटाइप बढ़ गया। इसे हम कह रहे हैं स्टेबिलाईजिंग। इसे हम क्या बोलेंगे? स्टेबिलाईजिंग, जो इनिशियल कंडीशन से मीन एवरेज की तरफ बढ़ा, ठीक है। अब मान लो मैं बात करता हूं डिसरप्टिव की, मैं किसकी बात करता हूं? डिसरप्टिव की बात करता हूं, डिसरप्टिव की बात करता हूं। तो डिसरप्टिव में क्या होता है, समझे ध्यान से, डिसरप्टिव में क्या होता है, हम इस तरीके से बनाते हैं डिसरप्टिव में, ध्यान के देखेंगे ध्यान से इसे, हम डिसरप्टिव में इस तरीके से बनाते हैं, ठीक। और हम क्या देखते हैं, ध्यान से देखना बेटा, हम डिसरप्टिव में इस तरीके से बनाते हैं और हम क्या देखते हैं कि ये जो ग्राफ है, मान लो ये जो मीन एवरेज वाला था, ये यहाँ पे वन सेंटीमीटर, ये तीन सेंटीमीटर और ये पांच सेंटीमीटर था। डिसरप्टिव का मतलब होता है बोथ एक्सट्रीम सिलेक्ट हो जाए, मतलब ये ग्राफ आपको कुछ ऐसा दिखेगा, ये ग्राफ कुछ इस तरीके का दिखेगा ऐसा। इसका मतलब ये तीन सेंटीमीटर वाला ये रहा, ये हो सकता है 1.5 सेंटीमीटर वाला हो और ये हो सकता है 4.5 सेंटीमीटर वाला हो। तो कहीं ना कहीं मीन एवरेज वैल्यू छोड़ के दोनों तरफ, मतलब दोनों एक्सट्रीम की तरफ, तो बोथ सिलेक्शन किधर हो रहा है? Selection towards both extreme, both extreme. और ऐसा कब होता है? जब अचानक से किसी बड़ी पॉपुलेशन में चाहे ज्योग्राफिकल आइसोलेशन आ जाए या कुछ ऐसा आ जाए कि दो अलग-अलग तरह के माइक्रो क्लाइमेट बन जाए, अचानक sudden high temperature low temperature, तो वो दोनों पॉपुलेशन, पॉपुलेशन स्प्लिट कर जाती है उसमें, तो ये मीन एवरेज वैल्यू कम हो जाए तो ये आपके पास रहेगा, इसे डिसरप्टिव कहते हैं। ऐसा ही क्वेश्चन एक NEET में जो आया था, उस क्वेश्चन के को देखो कैसे डिस्कस करोगे ये आपको समझना है। और ये बेटा असल में क्या हुआ था, ये क्वेश्चन, आ, एक मिनट दो मुझे बस, चलो मैं क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा इसका। एक क्वेश्चन आया था वेट को लेके, मतलब क्या दे रखा था, चाइल्ड का वेट दे रखा था। वेट ऐसे दे रखा था कि हमारे पास एवरेज वेट बोला था दो से पाँच केजी होता है, ठीक है, एवरेज वेट। उसके बाद ये बोला था बच्चे जो जिनका वेट दो किलो से कम था 97 परसेंट वो मर गए, जिनका बर्थ दो किलो से कम हुआ। जिनका पाँच किलो से ज़्यादा था उनकी भी डेथ हो गई। 97 परसेंट बच्चे वो सर्वाइव किए जो दो से पाँच। तो इसका मतलब एवरेज वैल्यू सिलेक्ट हो रही है तो वो स्टेबलाइजिंग का एग्जाम्पल हो गया। समझ आ रहा मतलब उसने सबसे पहले बताया एवरेज वेट क्या होता है। तो average weight is two to five ठीक है। मैं आपको कहता average weight is one to two ठीक है। मान लो मैं आपको एक क्वेश्चन दे दूँ ऐसे, आप खुद से सोचो। मान लो मैं कहूँ कि एवरेज वेट दे रखा है, एवरेज वेट दे दूँ मैं आपको टू टू फाइव ऐसे करके दे दूँ, ठीक है। उसके बाद मैं कहूँ कि जो बर्थ हुई किसी ईयर में, उसमें जिनका weight less than two percent था, लेस देन टू के था सॉरी, उनमें से 97 परसेंट की डेथ हो गई, तो तीन परसेंट सर्वाइव किए। जिनका मोर देन फाइव के था, उनमें से भी 96 परसेंट की मान लो डेथ हो गई। और जो टू टू फाइव के जी के बीच में थे उनमें से 98 परसेंट सर्वाइव कर गए। तो ये कौन सा सिलेक्शन हो गया? एवरेज वेट दे दिया मैंने इतना, तो ये स्टेबलाइजिंग हो गया। ये क्या हो गया? स्टेबलाइजिंग हो गया। अगर इसी क्वेश्चन में मैं एवरेज वेट, एवरेज वेट आपको क्या देता बेटा, एवरेज वेट फाइव के जी देता, ठीक है, तो ये तो किसी दूसरी तरफ सिलेक्ट हो रहा था ना, तो इसको हम फिर डायरेक्शनल बोल सकते हैं। तो डिपेंड करता है कि आप कैसे ले रहे हैं। एवरेज वेट की तरफ सिलेक्ट होगा तो स्टेबलाइजिंग, किसी एक मान लो ये वाले बच्चे बच रहे होते, लेस देन टू के जी वाले बच रहे होते, या सिर्फ ये वाला 98 परसेंट ये वाला ना जो मोर देन फाइव के जी वाले बच रहे, देखो इन दोनों में ये दोनों मर जाते, ये बच रहे होते बच्चे, तो ये डायरेक्शनल हो जाता, ठीक है। ये और ये मर रहे होते, ये बच रहे होते तो भी डाय, तो एक एक्सट्रीम सिलेक्ट होगा डायरेक्शनल। हाँ, ये सारे मर रहे होते, ये दोनों बच रहे होते, तो फिर ये क्या हो जाता है, डिसरप्टिव। आप खुद से सोचो, मान लो पांच से ज्यादा वाले और दो से कम दोनों सर्वाइव कर रहे होते तो डिसरप्टिव, ठीक है। या तो पांच से ज्यादा वाले सर्वाइव, या पांच से ज्यादा या दो से कम, एक ही सर्वाइव करता दोनों में से, डायरेक्शनल। और अगर एवरेज वैल्यू सर्वाइव करती है तो हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बेटा हम लोग क्या नाम है, स्टेबलाइजिंग। आ जाओ जरा, एक छोटा सा टॉपिक है आर सिलेक्शन के सिलेक्शन, जहां से आपको क्वेश्चंस मिल जाते हैं कई बार, और ये मैंने कई जगह इसको डिस्कस करने की भी कोशिश की। आर सिलेक्शन वो स्पीशीज होती है, आर सिलेक्टेड वो स्पीशीज होती है जिनका लाइफ स्पान, ये हमने जो लिविंग वर्ल्ड में सॉरी रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म में बताया था ना, वही है ये। लाइफ स्पान शॉर्ट होता है, के सिलेक्टेड वाले का लाइफ स्पान क्या होता है, लार्ज होता है, ठीक। उसके बाद इसमें क्या होता है, रिसोर्स यूटिलाइजेशन इसका बड़ा फास्ट होता है, is very fast. ये धीरे धीरे आप इस इधर सोचो, वो बीटल जो फ्लोर बीटल, आप समझो फ्लोर बीटल जो होती है ना हमारे पास, क्या नाम है, या कोई भी इंसेक्ट मान लो, कोई भी इंसेक्ट जो कि जल्दी से बढ़ता है, या एलिफेंट ले लो, है ना, ऐसा सोचो। तो लाइफ स्पान रिसोर्स यूटिलाइजेशन क्या होगा, स्लो होता है इसका, इसका रिसोर्स यूटिलाइजेशन स्लो होता है के सिलेक्टेड वाले का। ये लार्ज साइज की स्पीशीज होती हैं, इनका नॉर्मली साइज स्मॉल होता है, ठीक है। ये बहुत फास्ट रिप्रोड्यूस करते हैं, बहुत ज्यादा प्रोजेनी बनाते हैं, फास्ट रिप्रोड्यूस करते हैं, ये स्लो रिप्रोड्यूस करते हैं, इस वजह से खाना बढ़ने से इनको ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो के सिलेक्शन, are selection पर ये क्या होता है बेटा, ये क्या होता है, टोटली न्यूट्रिशन डिपेंडेंट होते हैं। और ये वाले जो होते हैं ना हमारे पास, ये जो के सिलेक्टेड वाले होते हैं, ये क्या होते हैं, वेल सूटेड होते हैं एनवायरनमेंट में, ये खुद को अडेप्ट कर चुके होते हैं। मतलब एनवायरनमेंट में एक्चुअल में क्या होता है, सारी स्पीशीज चाहती है वो आर सिलेक्टेड से के सिलेक्टेड की तरफ हो जाए, मतलब ऐसा ना हो कि खाना मिल रहा हो तो ग्रो कर रहे हो, वो अपने आप को उस एनवायरनमेंट में ढालने की कोशिश करे। ये वाली ज्यादा सूटेड होती है एनवायरनमेंट में, जिसे हम क्या बोलते हैं, के सिलेक्टेड, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे बेटा, हम अब एविडेंसेस की बात करेंगे, ठीक है, एविडेंसेस की बात करेंगे, जो हमारे पास हैं Evolution के एविडेंसेस कौन से हैं उस पर हम बात कर रहे हैं, ठीक है। हमने कहा था कि जब ऑर्गेनिक Evolution पढ़ेंगे तो हम तीन टॉपिक्स पे बात करेंगे। सबसे पहला जो हम डिस्कस करेंगे, क्या बताया था आपको मैंने, याद करिए, सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था, सबसे पहले मैंने कहा था कि हम थ्योरीज पढ़ेंगे। दूसरा हमने क्या कहा था कि थ्योरीज के बाद हम मैकेनिज्म की बात करेंगे। मैकेनिज्म के बाद हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस या एविडेंसेस से स्टार्ट कर रहे हैं। उसमें सबसे पहले हम जो बात करेंगे, ध्यान सुनेंगे, सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो कौन-कौन से एविडेंसेस पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे ये क्या नाम है, फॉसिल के थ्रू, जिसे हम कहते हैं फॉसिल वाला एविडेंस, पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। मतलब देखो Evolution हुआ है इस बात के एविडेंसेस हैं, एविडेंसेस का मतलब सबूत है। तो कुछ डायरेक्ट हमारे पास एविडेंसेस हैं जो मुझे फॉसिल्स के थ्रू मिलते हैं, उन्हें हम क्या नाम देते हैं, पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस कहते हैं। फॉसिल की बात करेंगे यहाँ, यहाँ किसकी बात करेंगे, फॉसिल्स की, ठीक है। दूसरा हम लोग बात करते हैं बेटा, सेकंड हम बात करते हैं कंपैरेटिव एनाटॉमी एंड मॉर्फोलॉजी।
कंपैरेटिव एनाटॉमी एंड मॉर्फोलॉजी, इसकी बात कर रहे हैं। तो कंपैरेटिव एनाटॉमी एंड मॉर्फोलॉजी हमारे पास इसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम होमोलोगस और एनालोगस की बात करेंगे, मतलब ये एक तरीके से कंपैरिजन करेंगे स्ट्रक्चर्स को, उससे बताएँगे कि हमारे पास क्या हुआ है, हमारे पास Evolution हुआ है, उससे बताएँगे बेटा, है ना, हमारे पास Evolution हुआ है उससे बताएँगे, जिसे हम क्या लिख रहे हैं, कंपैरेटिव। देखो हम क्या लिख रहे हैं, कंपैरेटिव मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी, ठीक, कंपैरेटिव मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी, इसकी बात कर रहे हैं, ठीक, ठीक है, क्लियर, यहाँ तक समझ में आ रहा है, ठीक है, क्लियर। हाँ, कंपैरेटिव मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी, इसकी बात कर रहे हैं हम। यहाँ पे बात कर रहे हैं पैलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस की, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कंपैरेटिव मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी की, क्लियर, ठीक है, सही है। थर्ड हम बात कर रहे हैं, थर्ड हम बात कर रहे हैं, सुनेंगे ध्यान से, हम बात करेंगे बेटा एडेप्टिव रेडिएशन की। इसी पे हम बात करेंगे एडेप्टिव रेडिएशन की, वो टॉपिक यहाँ पढ़ना है हमने। और हमने बात करना है फोर्थ बायोकेमिकल, बायोकेमिकल एविडेंस की बात करेंगे। बायोकेमिकल एविडेंस भी हमारे पास होता है, कुछ हमारे पास होता है एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस मतलब एम्ब्रियोलॉजी के थ्रू भी सबूत मिलता है किसका, Evolution का। फिर हम बात कर सकते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन, ठीक, फिर हम बात कर सकते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन के साथ कनेक्टिंग लिंक। तो ये कुछ ऐसे सबूत एविडेंसेस हैं जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्रूफ करते हैं कि एविडेंस हुआ है, सॉरी Evolution हुआ है। मैं आपको एक चीज बताता हूं बेटा, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं और एकदम इजी क्वेश्चन आते हैं। ये वो पार्ट है जो सबको आता होता है। तो हम फॉसिल्स की बात करेंगे सबसे पहले, और फॉसिल्स को लेके जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो ये याद रखेंगे बेटा आपको कि फॉसिल्स का जो एविडेंस है, फॉसिल्स का जो एविडेंस है वो कौन सा एविडेंस है, पेलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस, ठीक, पेलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस है। ये किस तरीके का एविडेंस है, किस तरीके का एविडेंस है, ध्यान से सुनेंगे, किस तरीके का एविडेंस है, आ, मतलब पेलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस किस तरीके का एविडेंस है, ये एविडेंस थ्रू फॉसिल है।
एविडेंसेस थ्रू फॉसिल है, ठीक है। ये हमारे पास पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस है जिसे हम कह रहे हैं एविडेंसेस थ्रू फॉसिल्स, ठीक है। क्लियर है ये चीज? अब सुनना ध्यान से जो मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना बेटा। हम यहां पर क्या बात कर रहे हैं बेटा, क्या बात कर रहे हैं? पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस जो है, हम क्या बात कर रहे हैं, इस चीज को समझो ध्यान से। हम यहां पर ये बात कर रहे हैं कि फॉसिल की बात करें तो सबसे पहले फॉसिल क्या होता है? फॉसिल्स आर, फॉसिल्स क्या है बेटा? रिमेन्स ऑफ, किसके रिमेन्स हैं? रिमेन्स ऑफ हार्ड पार्ट, किसी हार्ड पार्ट के ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म थे जो डेड हो गए, या तो डेड लिख देते हैं, चलो बेसिकली क्या था, जो डेड ऑर्गेनिज्म हमारे पास है उनके हार्ड पार्ट का, मतलब बेसिकली फॉसिल्स जो है रिमेन है किसका, हार्ड पार्ट का रिमेन है हमारे पास किसका, जो भी हमारे पास डेड ऑर्गेनिज्म थी जिनको हम क्या बोल रहे हैं, लाइफ फॉर्म्स कह रहे हैं, है ना, जो डेड ऑर्गेनिज्म थे उनके हार्ड पार्ट का। देखो हम कैसे देखते हैं इसे, हम ये कहते हैं, हम ध्यान सुनना बेटा, हम ये कहते हैं कि जो रॉक्स होती हैं, रॉक्स क्या करते हैं, ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ बेटा, रॉक्स क्या करती हैं, उनमें क्या होती है, अरेंज होती है, arrange in form of sediments. किसकी फॉर्म में अरेंज होती है? सेडिमेंट्स का मतलब होता है एक के ऊपर एक लेयर बनाना। और जब हम क्रॉस सेक्शन देखते हैं, when we observe cross section, NCERT कहती है कि when we observe cross section, when we observe cross section, है ना, when we observe cross section, अगर जब हम उसका क्रॉस सेक्शन ऑब्जर्व करते हैं, किसका क्रॉस सेक्शन ऑब्जर्व करते हैं हम लोग? रॉक का। जब when we observe cross section of rock तो हमें क्या मिलता है? We find, we find dead organism in different layer. अगर मैं किसी तरीके से, ध्यान से सुनो, डिफरेंट लेयर, तो हमें क्या करना है, सुनना ध्यान से, देखो हमें क्या करना है, कोई फॉसिल लेना है उसके फीचर स्टडी कर लिए, दूसरा मुझे उसकी एज स्टडी करनी होती है। तो जो मुझे फॉसिल मिलते हैं, जो मुझे फॉसिल मिलते हैं, तो हम क्या करेंगे, if we are able to find, if we are able to find age of rock, age of rock, then age of fossil भी पता चल जाएगी।
ठीक है, उसको भी डिस्कवर्ड कर लिया हमने। ठीक है, दूसरी बात क्या है बेटा, जो मुझे फॉसिल मिलते हैं उन्हें मैं कंपेयर करता हूं, सुनना ध्यान से, उन्हें मैं कंपेयर करता हूं जो लाइफ फॉर्म अभी हैं और जो अदर फॉसिल्स मिले थे, उससे मैं एक हमारे पास जियोलॉजिकल टाइम स्केल बना सकता हूं। तो मैं क्या करता हूं, मैं फॉसिल को क्या करता हूं, फॉसिल्स जो मिलते हैं मुझे, फॉसिल्स की मुझे एज पता चली, मुझे उनके बारे में फीचर्स पता चले। हम फॉसिल्स की एज और फीचर्स को फाइंड आउट करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, उन्हें कंपेयर करते हैं। कंपेयर करेंगे किससे, compare with other fossils, other fossils और लाइफ फॉर्म जो अभी एग्जिस्ट करती हैं, life forms which exist, which exist today, उनसे कंपेयर करते हैं। तो we can discover, we can discover या we can, हम क्या निकाल सकते हैं, we can, we can find time scale in which a particular organism exist. कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म कब एग्जिस्ट किया था वो टाइम स्केल निकाल सकते हैं और उससे हम फिर चेंज रिलेट कर सकते हैं, and then we can relate change कि किस तरीके के चेंज हुए थे, then we can relate change. तो ये हम लोग बिल्कुल क्लियर है इस बात को लेके कि we can relate change, ठीक है, क्लियर है ये चीज। तो ये फॉसिल्स की हम बात कर रहे हैं जिसपे हमने बात की है एज की, फीचर्स की, ये सारी हमने बात कर ली, ठीक है। फॉसिल्स बेटा जो हार्ड पार्ट के होते हैं उन्हें टेरिफाइड फॉसिल्स कहते हैं। टेरिफाइड फॉसिल्स कौन से होते हैं? Related to hard part like bones, teeth वगैरह, लाइक बोन्स, शेल्स, टीथ, ये सारे, ठीक है। इन्हें हम कौन से फॉसिल्स कहते हैं? इन्हें हम कहते हैं बेटा, अ, टेरिफाइड फॉसिल्स, है ना, इन्हें हम टेरिफाइड फॉसिल्स कहते हैं। अब हम क्या करते हैं बेटा, age of fossils, age of मतलब रॉक बेसिकली कैसे पता कर सकते हैं, हमारे पास कुछ मेथड है। एक है मेरे पास पोटेशियम आर्गन मेथड, दूसरा मेरे पास एक लेड डेटिंग होती है। भाई ये, ये आपके सिलेबस में डिटेल तो इनकी है नहीं, ठीक है। एक मेरे पास होती है रेडियो कार्बन डेटिंग, ये रेडियो आइसोटोप यूज करते हैं सी फोर्टीन और सी ट्वेल्व की रेशियो, रेडियो कार्बन डेटिंग कहते हैं इसे। और एक हमारे पास होती है E S R, electron spin resonance, ये कैल्शियम कार्बोनेट के शेल वगैरह आसानी से बताती है, उसके लिए बेस्ट है ये।
ये मोस्ट एक्यूरेट होता है ये इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस करके। ये कुछ मेथड्स हैं, सबसे एक्यूरेट ये है ई एस आर। तो ये कुछ मेथड्स है, पर डिपेंडिंग हम कौन सा यूज कर रहे हैं। जैसे आप क्या करेंगे, मान लो प्लांट्स का कोई पार्ट है तो उसमें रेडियो कार्बन डेटिंग यूज कर सकते हैं, हाफ लाइफ के थ्रू करते हैं इसको, ठीक है। तो ये कुछ फॉसिल्स के बारे में पढ़ना आपने इतना ही, इससे ज्यादा आपको डिटेल पढ़नी नहीं है। फॉसिल्स के बाद हम बात करते हैं बेटा, फॉसिल्स के बाद जो सेकंड एविडेंस है जहां से क्वेश्चन आते हैं सबसे ज्यादा, वो है हमारे पास comparative anatomy and morphology. Comparative anatomy and morphology, ठीक है। देखो हम यहां पर क्या करने वाले हैं, सुनना ध्यान से, हम यहां पर क्या करने वाले हैं, हम क्या करने वाले हैं, ध्यान सुनेंगे। हम क्या करेंगे, हम स्ट्रक्चर्स कंपेयर करेंगे। हम क्या करेंगे, structures like anatomy and morphology compare करके, कंपेयर करेंगे, compare to find common ancestry, कि किनके किनके कौन से कॉमन एंसेस्टर थे, ठीक है। मतलब हमारा पर्पस ये है, हमारा पर्पस ये है कि हमें क्या करना है, कंपैरिजन करना है। किसके बीच में कंपैरिजन करना है, हमें करना है मतलब स्ट्रक्चर्स को कंपेयर करना है और हमें यह पता लगाना है कॉमन एंसेस्ट्री है क्या। दूसरा हम क्या करेंगे, स्ट्रक्चर्स को कंपेयर करके, कंपेयर करके ये पता लगाएंगे कि क्या सिमिलरिटी है, how much similarity with life forms, life forms which existed earlier और which exist today, उनसे कंपेयर करके पता लगा लेंगे। देखो यहां पे हम ये पता लगा लेंगे कि उन लाइफ फॉर्म से क्या सिमिलरिटी और क्या डिफरेंसेस हैं जो अभी एग्जिस्ट किए और जो पहले एग्जिस्ट करते थे, उन लाइफ फॉर्म से हम कंपेयर करके पता लगा लेंगे। तो ये तरीका है बेटा हमारे पास, जिसे हम कह रहे हैं कि हम कंपेयर करके पता लगाएंगे कि जो लाइफ फॉर्म अभी मिलती है उनसे, मतलब जैसे हमने स्ट्रक्चर्स कंपेयर कर लिए, हमें ये पता लग गया कि यार ये स्ट्रक्चर पहले जो लाइफ फॉर्म मिलती थी उनमें भी थे, अभी जो है उनसे भी मैच कर रहा है, तो इनका कॉमन एंसेस्टर हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर बात करते हैं होमोलोगस स्ट्रक्चर की। होमोलोगस स्ट्रक्चर मतलब कि जिनकी ओरिजिन सेम है। ओरिजिन सेम होने का मतलब हम कहीं ना कहीं कॉमन एंसेस्ट्री की बात कर रहे हैं। तो होमोलोगस और एनालोगस ऑर्गन की पढ़ाई करने वाले हम इसमें। तो हम यहाँ पर ये कहेंगे कि हम कंपेयर करके ये पता लगा रहे हैं कि यार इनके एंसेस्टर सेम थे कि नहीं सेम थे, कितनी सिमिलैरिटी और कितनी डिसिमिलैरिटी है। तो यहां हम बात करेंगे दो टॉपिक पर, एक है होमोलॉजी एक है हमारे पास होमोलॉजी, ठीक है, होमोलॉजी, और दूसरा हमारे पास है एनालोगस ऑर्गन, जिसे हम कहते हैं एनालॉजी, है ना। तो हम यहाँ पर दो चीजों की बात करने वाले हैं। एक हम बात करेंगे होमोलॉजी की, एक हम बात करेंगे होमोलॉजी की, दूसरा हम बात करेंगे एनालोगस की, एनालॉजी की। तो सबसे पहले होमोलॉजी क्या होता है, जिन्हें हम होमोलोगस ऑर्गन कहते हैं, तो ये क्या होता है बेटा? होमोलॉजी होता है similarity. What is homology? Similarity, similarity in origin, किसमें? ओरिजिन में सिमिलैरिटी, और similarity in, in basic structural organisation. समझ लो इस बात को, बेसिक स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन या similarity in basic embryonic development type से कुछ, मतलब कहीं ना कहीं ओरिजिन में, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में, या हम कहेंगे बेसिक स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन में सिमिलैरिटी हो, उसे होमोलॉजी कहते हैं। जैसे मैं आपको बताता हूं, ह्यूमन का हाथ और मेरे पास मान लो चीता का फोर लिम्ब, तो ये कहीं ना कहीं क्या होना चाहिए, सिमिलैरिटी दिखा रहा है। तो सिमिलैरिटी किसमें है? बेसिक स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन में। इसे हम क्या बोलते हैं? होमोलॉजी बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं? होमोलॉजी बोलते हैं। क्लियर? ये चीज समझ में आ रही है? और अगर मैं कहता हूं, मेरी बात सुनो ध्यान से, अगर मैं कहता हूं कि X structure in organism A and Y structure in organism B show homology, similarity, show homology, इसका मतलब निकलेगा they have common ancestry, means they have common ancestry. उनका क्या है हमारे पास? कॉमन एंसेस्ट्री है। समझ लो इस चीज को बेटा, उनका क्या है हमारे पास? कॉमन एंसेस्ट्री है। इसका मीनिंग क्या बनेगा हमारे पास? Common ancestry. Clear? यहां तक समझ में आ रहा है? ठीक है। अब हम क्या करेंगे बेटा, ध्यान से सुनो, यहां पर दो टर्म्स हैं जो बच्चों को कंफ्यूज करती है। बस what is homologous structure and what is divergent evolution. ठीक है, ये दो चीजें हैं, ध्यान से सुनो। डाइवर्जेंट Evolution एक प्रोसेस है, homologous structure is a result of divergent evolution. तो मैं ये स्टेटमेंट लिख रहा हूं, मैं लिख रहा हूं कि homologous structure, homologous structure is result of result of divergent evolution. तो इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास मैमल है, मैमल है, उस मैमल में डाइवर्जेंट Evolution टाइप से हमने लिख दिया यहां पर कि जो चीता है उसका फोर लिम्ब का अलग थोड़ा स्ट्रक्चर बन गया, पर बेसिक ऑर्गेनाइजेशन सेम है। मेरे पास बैट, बैट का फोर लिम्ब, ठीक है, वेल का फोर लिम्ब, ठीक, और मेरे पास ह्यूमन का फोर लिम्ब। ये क्या हुआ, इनके ये अलग-अलग तरीके से इवॉल्व हुए हैं, मतलब इनके क्या स्ट्रक्चर अलग-अलग है, है ना, इनके बेसिक स्ट्रक्चर सेम है, इनके क्या है, बेसिक स्ट्रक्चर सेम है, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर सेम है मतलब उसमें हमारे पास रेडियस है, उल्ना है, कार्पल है, आप समझ रहे हो, मतलब ये वाली बोन्स तो सारी हैं, पर इसमें विंग्स बन गया बैट में, बैट में क्या बन गया, विंग्स बन गया है, चीता में रनिंग के लिए, वेल में फिन्स बन गया एक तरीके से। तो हमको ये समझ में आना चाहिए रेडियस, उल्ना, कार्पल, मेटाकार्पल ये तो कॉमन है, ये बेसिक स्ट्रक्चर तो सेम है, बट इन्होंने क्या शो किया, शो किया डाइवर्जेंट Evolution. तो डाइवर्जेंट Evolution प्रोसेस हो गया, डाइवर्जेंट Evolution क्या हो गया, प्रोसेस हो गया, किसके अंदर, इन डिफरेंट हैबिटाट, अलग-अलग हैबिटाट में इन्होंने क्या किया, डाइवर्जेंट Evolution शो किया। उससे जो रिजल्ट आया, उससे जो हमारे पास रिजल्ट आया, वो रिजल्ट क्या आया, result is fins, wings, human का फोर लिम्ब, ह्यूमन के हाथ, फोर लिम्ब। तो ये रिजल्ट आ गया ना। तो कहीं ना कहीं आपको ये समझ आना चाहिए homologous structure is result, divergent Evolution is process. तो अगर क्वेश्चन आए which of the following is a proof of divergent Evolution, homologous structure, ठीक है, and homologous structures are result of which type of Evolution, divergent Evolution, ऐसे याद करना है। और होमोलोगस स्ट्रक्चर के एग्जाम्पल्स आएंगे, और जो मैं एग्जाम्पल लिख रहा हूं यही याद करने बेटा आपने। एग्जाम्पल है मेरे पास चीता, वेल, बैट, ह्यूमन, मैमल है सारे, इनका फोर लिम्ब, मैमल का फोर लिम्ब, ये एग्जाम्पल्स आएंगे डायरेक्ट।
दूसरा first example, second example vertebrate का हार्ट। वर्टिब्रेट के हार्ट में चैम्बर बदलते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर सेम है, क्या चेंज होते हैं? चैम्बर चेंज हो रहे हैं। क्या चेंज हो रहा है? चैम्बर चेंज हो रहा है, बेसिक स्ट्रक्चर सेम है, ठीक है, क्या बदल रहा है? चैम्बर बदल रहा है वर्टिब्रेट का हार्ट। तीसरा हमने क्या लिख दिया बेटा? हमने लिख दिया चैम्बर बदल रहा है। तीसरा हमने क्या लिख दिया? ठीक है, तीसरा हमने लिख दिया ब्रेन। बेटा एक चीज है, थोड़ी सी आप लोग सब लोग पेशेंस रखें चीज़ों को लेके। टीम में चीज़ें बहुत अच्छी नहीं है अभी, मतलब काफ़ी सारे पार्ट पे लोग बीमार भी हैं और फिर आ, हम लोग मैक्सिमम कोशिश कर रहे हैं कि आपके शेड्यूल को एडहेयर करें कैसे भी करके। तो क्लास लेट हो रही है वो मुझे भी पता है, आ, किसी तरीके से इसको कर रहे हैं, आपका टेस्ट भी होना चाहिए, वो सारी चीज़ें कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि कोई चीज़ छूटेगी, ठीक है। लेकिन आसपास सिचुएशन देखो काफ़ी ग्रिम सिचुएशन है, मतलब इतना ख़राब सिचुएशन तो नवंबर के आसपास भी नहीं था। तो थोड़ा सा आप भी अपना ख्याल रखें और पेशेंस रखें चीज़ों को लेके परेशान। समय बहुत है पेपर में, आपका NEET में जितना आपने पढ़ लिया और जितना आप अभी तीन महीने पढ़ोगे समय बहुत है, तो पैनिक मत करो। हम एक पूरे प्लान के साथ बैठे हुए हैं, ऐसा नहीं है। मान लो जिसको प्लानिंग करनी है अगर वो भी बीमार है, मतलब जिसको मान लो हमें टेस्ट सीरीज़ का शेड्यूल देना है फाइनल करके, हमने उसको बता दिया ऐसे ऐसे बनाना है, उसको फाइनल करके देना, अगर वो भी बीमार हैं अगर सर तो मान लो तो बैक हैंड में भी टीम में प्रॉब्लम है, तो आप टेंशन मत लो, आपके लिए कभी कोई नुकसान नहीं होगा। मतलब ऐसा नहीं कि आपकी कोई चीज़ छूट जाएगी या आप इस साल इस वजह से नहीं, बेटा हम लोग पूरा एफर्ट कर रहे हैं आपके लिए। और आप भी मतलब पेशेंस रखो, एक दो टीचर कभी बीमार हैं तो हम कर रहे हैं कोशिश, तब तक बैकलॉग कवर करो अपना। आप अपनी फैमिली का भी ध्यान रखो ना, अपने आसपास भी चीज़ों को देखते रहो कि कहीं किसी को हेल्प चाहिए तो उसको करो आप। और मतलब अपनी सिचुएशन ऐसी है कि आप खुद को बचाएं, फैमिली को बचाएं और अपना टाइम सेव करके पढ़ते रहें, छोटे-छोटे पैकेट्स में पढ़ें, बहुत लंबा नहीं पढ़ सकते, लंबी तो जैसे ही टाइम मिले पढ़ते रहें। बीमार हैं खुद भी तो देखें कैसे टाइम बचा सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं, थोड़ा ठीक हो जाओ तब पढ़ लो, अपनी हेल्थ देखो, फैमिली की हेल्थ देखो, सब कुछ देखना है बेटा, ठीक है, क्लियर है? चलिए देखो बेटा, मतलब सिचुएशन सच में बहुत ख़राब है, मैं आपको रियल बता रहा हूँ। आप ऐसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन आई नहीं थी और आप उस प्रोफेशन के लिए पढ़ रहे हैं जिस प्रोफेशन की इस वक्त सबसे ज़्यादा नीड है। तो कहीं ना कहीं आप लोग बेटा, आप मतलब हम कहते हैं कि आ, एक तरीके से चीज़ें चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये आप समझो कि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मेडिकल मतलब स्टाफ को लेकर, बहुत ज़्यादा नीड है। वो पर पर्सन कितने कम है आप खुद देख लो, है ना। बहुत सारे जो ईस्टर्न यूपी से या इवन बहुत ऐसे एरिया से भी, या इवन वेस्टर्न यूपी की भी बहुत अच्छी हालत नहीं है, बिहार की बहुत अच्छी हालत नहीं है, राजस्थान की भी वही हालत है फ़िलहाल की, मतलब सिचुएशन सच में बहुत ख़राब है। तो प्लीज़ पेशेंस रखो, पढ़ाई करो, टाइम बच रहा है तो इधर उधर वेस्ट करने की बजाय पढ़ाई करो, घर में अपना प्रॉपर मेंटेन करो सब कुछ कि कहीं से मिनिमम टच हो। ऐसा मत समझो आपको नहीं हुआ तो हो नहीं सकता है, या किसी को हो गया तो दोबारा नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है बेटा। किसी को कुछ भी हो सकता है तो प्लीज़ मतलब पेशेंस रखो, हम लोग अभी मतलब लगे हुए हैं आप लोगों के साथ। ऐसा नहीं है कि मतलब कहीं आपको नुकसान होगा, एग्ज़ाम की भी अभी कुछ क्लियरिटी नहीं है कब होना है, तो सारी चीज़ें हैं ना देखते हुए। बस ये है कि आप पढ़ते रहो, इंपॉर्टेंट ये है, जहाँ भी लगे बैकलॉग पढ़ने लगो, ठीक है। टाइम बच रहा है बैकलॉग पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, रिवाइज तो करना ही है ना हमने, ठीक है। अब आगे देखो बेटा, ब्रेन है, वर्टिब्रेट ब्रेन, ये भी किसका एग्जाम्पल है, ठीक है। फोर्थ हमारे पास चीता, वर्टिब्रेट, हार्ट, ब्रेन हो गया। एक ये बेटा स्टैम टेंड्रिल आपने पढ़ा था, याद करो मैंने उस वक्त भी बताया था, स्टैम टेंड्रिल एंड थॉर्न्स, ये दोनों किससे आते हैं? ये किसमें होता है? कुकुम्बर की फैमिली में, याद करो कुकुम्बर और ग्रेप वाइन में बताया था। और थॉर्न्स मेरे पास सिट्रस और बोगेनविलिया में। तो ये मेरे पास किसमें आते हैं? ये किसकी मॉडिफिकेशन थी? मॉडिफिकेशन थी एक्सिलरी बड की। ये किसकी मॉडिफिकेशन थी? मॉडिफिकेशन थी ये एक्सिलरी बड की। तो ये हमने करना है, एक्सिलरी बड की मॉडिफिकेशन थी। क्लियर? ये चीज समझ में आ रही है? तो ये हमारे पास है बेटा जो आपको करना है, ठीक है, क्लियर? हाँ, तो ये एग्जाम्पल है हमारे पास। उसके अलावा हम लोग इसमें बात करते हैं वर्टिब्रेट ब्रेन में हम कह सकते हैं कि सेरिब्रम हो गया, सॉरी सेरिब्रल हेमिस्फीयर है ना, ऑल फैक्ट्री लोब, ये सारे पार्ट्स, मेडुला, ये सब में होता है। तो इस तरीके से हमें दिखेगा, मतलब हमारे पास ये जो पार्ट्स हैं। उसके अलावा हम लोग और लिख सकते हैं बेटा, ये तो मान लो हमने इसके लिए लिख दिया, आ, मतलब आप लिख सकते हो फाइलोक्लैड, एक फाइलोक्लैड और क्लैडोड भी लिख लो। दोनों एक्चुअल में क्या है? स्टैम की मॉडिफिकेशन। दोनों किसकी मॉडिफिकेशन है? स्टैम की। बेसिक स्ट्रक्चर सेम है। दोनों किसकी मॉडिफिकेशन है हमारे पास? स्टैम की मॉडिफिकेशन है। क्लियर है? ठीक है, क्लियर। तो ये सब आप लिख सकते हो जो हमने क्या बता दिया आपको, होमोलोगस का एग्जाम्पल बता दिया है, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं बेटा एनालॉजी की। एनालॉजी का मतलब होता है हमारे पास, ध्यान से सुनेंगे, एनालॉजी का मतलब क्या होता है? एनालॉजी मतलब एनालोगस ऑर्गन, उसकी बात करने हम लोग। तो देखो जरा एनालॉजी क्या है, what is analogy? Analogy का मतलब है बेटा एनालोगस ऑर्गन। तो देखो ये है क्या, एनालॉजी का मीनिंग यहां पर ये है, एनालॉजी का मीनिंग ये है कि डिफरेंट, ध्यान सुनेंगे बेटा, हमारे पास क्या होगा, डिफरेंट जो स्ट्रक्चर्स हैं इवॉल्व सिमिलरिटी in similar habitat. मिलते जुलते हैबिटाट में वो सिमिलरिटी इवॉल्व करते हैं, ठीक है। तो एनालोगस ऑर्गन क्या होते हैं या एनालोगस स्ट्रक्चर क्या होते हैं? Analogous structure is result of, result of convergent evolution, convergent evolution. तो अगर आप ध्यान से देखें, कुछ ऐसा बनाएंगे हम, कुछ ऐसा बनाएंगे। मेरे पास विंग्स ऑफ बैट, ठीक है, विंग्स की बात कर रहे हैं, मेरे पास विंग्स ऑफ बर्ड, ठीक है, और विंग्स ऑफ इंसेक्ट। अगर आप ध्यान से देखें, विंग्स ऑफ इंसेक्ट कहीं ना कहीं उसका जो हमारे पास एक तरीके से बॉडी की स्किन है, और बर्ड जो है हमारे पास प्रॉपर, हमारे पास, आ, ये तो प्रॉपर फोर लिम्ब की मॉडिफिकेशन है। क्लियर है, ये चीज समझ आ रहा है बेटा? तो हमें ये समझ आना चाहिए, ये समझ आना चाहिए कि कौन किसकी मॉडिफिकेशन है। क्लियर, कौन किसकी मॉडिफिकेशन है। जैसे बर्ड में तो फोर लिम्ब से अटैच है, तो हम यहां पर ये कह रहे हैं ये किसके लिए, फ्लाइंग के लिए। और अगर ये एरो इधर आ रहा है तो ये कौन सा Evolution है, कन्वर्जेंट। ये कौन सा Evolution है, कन्वर्जेंट Evolution है। कौन सा Evolution है, कन्वर्जेंट Evolution है। तो हम ये समझ रहे हैं कि ये स्ट्रक्चर्स एनालोगस स्ट्रक्चर्स हैं। एनालोगस स्ट्रक्चर्स का मतलब वो स्ट्रक्चर जो फ्लाइंग के लिए इवॉल्व हुए, चाहे विंग्स ऑफ बैट हो जो बेसिकली फोर लिम्ब है, ये फोर लिम्ब से अटैच होता है, और ये एक तरीके से जो उसका, मान लो हम कहते हैं स्किन हो गया, या एक तरीके से जो बॉडी वॉल है उससे आ रहा है ये हमारे पास। तो कहीं ना कहीं ये बॉडी वॉल से आ रहा है। मान लो ये मेरे पास किससे अटैच है, ये तो प्रॉपर फोर लिम्ब है, तो ये मेरे पास एन, तो हम ये कहेंगे analogous organ, analogous organ is result of, result of convergent evolution. तो कन्वर्जेंट Evolution प्रोसेस है, एनालोगस ऑर्गन उसका रिजल्ट है। और हमें इसके बेटा एग्जाम्पल्स भी आएंगे, मतलब आप एक चीज समझो, इसके हमारे पास एग्जाम्पल्स भी आएंगे। तो हम एग्जाम्पल्स में क्या-क्या लिख रहे हैं, एक तो हमने विंग्स वाला एग्जाम्पल लिख लिया, ठीक है, पहला एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल पे क्वेश्चन आता है बेटा, विंग्स ऑफ मेरे पास इंसेक्ट, बैट एंड बर्ड। फिर आएगा fins of, fins of whale, whale mammal है, ठीक है, या आप ले सकते हो डॉल्फिन, वो भी क्या है हमारे पास, मैमल में ले लो। एंड हम लिख रहे हैं फिन्स ऑफ, एक तो हम लोग एक वेल लिख लेते हैं, है ना, फिन्स ऑफ नॉर्मल जो फिश है, ठीक है, मतलब एक नॉर्मल फिश के फिन्स और डॉल्फिन के जो हमारे पास फिन्स हैं उनको हम कंपेयर कर लेते हैं, ठीक है, ये चीज समझो ध्यान से। तो हम ये क्या कर रहे हैं, इनके ये वेल हो गए, ये तो कॉमन है ना ये चीज। उसके बाद पोटैटो, पोटैटो किसकी मॉडिफिकेशन है, स्टेम मॉडिफिकेशन है। And sweet potato, sweet potato किसकी मॉडिफिकेशन है हमारे पास, रूट मॉडिफिकेशन है। तो आप देख पा रहे हो ये, ये हमारे पास बेटा जो एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास, ये इस तरीके के हैं हमारे पास, क्लियर है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक तो ये हो गया विंग्स वाला, तो आपको एग्जाम्पल्स डायरेक्ट आए हुए हैं, इस साल भी क्वेश्चन एग्जाम्पल से ही था, तो एग्जाम्पल हो गया। अब देखो जरा हमारे पास आई ऑफ मैमल, तो मैमल की तो प्रॉपर आई एक उस तरह का रिसेप्टर है, एंड I of octopus, तो ये देखने के लिए दोनों यूज हो रहे हैं, लेकिन डेवलपमेंट इनकी सेम नहीं है बेटा, ये प्रॉपर इनवर्टिब्रेट है ऑक्टोपस तो हमारे पास, ठीक है। उसके अलावा हम लोग लिवर लिख सकते हैं, ठीक है, लिवर इन ह्यूमन, ये, ये वाला छोड़ दो, आता नहीं है, क्लोरोगोगान सेल्स करते हैं हम लोग, ठीक है, वो आता नहीं है, ठीक है, अर्थवॉर्म में लिखते हैं हम लोग क्लोरोगोगान सेल्स एंड लिवर लिखते हैं, तो वो छोड़ सकते हो आप लोग। पर अभी क्या करना है हमने, ये जो पढ़े बेटा, ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये हमारे पास कौन से हो गए, होमोलोगस स्ट्रक्चर्स हो गए। तो आपको एनालोगस और होमोलोगस के एग्जाम्पल्स याद करने हैं, जो यही मैंने बताया आपको, यही याद करने हैं, इन्हीं से आएगा और इन्हीं के आसपास आता है, ठीक है, क्लियर है, चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे डाइवर्जेंट, वो क्या नाम है, एडप्टिव रेडिएशन, बाकी के बचे हुए एविडेंस, और फिर इसमें देखो बचा क्या क्या है। इसमें एक समरी बची हुई है Evolution को लेके, biogeochemical sorry geological time scale बताना है, समरी है एक Evolution की वो बतानी है, और ह्यूमन Evolution बताना है। वो सारा मैं एक क्लास में बताऊंगा आपको, थोड़ा बड़ा रख देंगे या दो पार्ट में डिवाइड करके, और मैक्सिमम इसको कल फिनिश भी कर देंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसको बहुत आगे लेके जाने वाले हैं, जो मैक्सिमम इंपॉर्टेंट पार्ट्स थे वो सारे बता दिए जहां से आपको क्वेश्चन आते हैं। हार्डी विनबर्ग का न्यूमेरिकल आपको कराना है, उसके लिए हो सकता है मैं हार्डी विनबर्ग का एक सेपरेट लेक्चर आपको अपलोड कर दूं कि ये क्वेश्चन करने को लेके एक आपका लेक्चर है, ठीक है, वो भी कर सकते हैं, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए प्लीज़ पढ़ाई करिए और, अ, स्टे सेफ, क्योंकि बेटा सिचुएशन, अ, सच में ख़राब है, तो प्लीज़ मेक श्योर पढ़ाई करिए, सेफ रहिए, औरों को सेफ रखिए, पैनिक क्रिएट मत करिए, ठीक है। Thank you.